मैं एक हफ़्ते से सोच रहा हूँ कि मुझे यहाँ दो पोस्टर लगाने वो पोस्टर लगाने नहीं हो रहा है बताओ यार।
सम्राट पृथ्वीराज में एक शॉट है जहाँ वो घोड़े पे राइड कर रहा है मूछें हिल रही हैं ऐसे। <laughs> भाई रॉकेट इंजन ले आया गाड़ी में लगा दिया। रॉकेट इंजन लगा गाड़ी में। <laughs> भाई फैमिली का मतलब यही तो होता है शांति से मरने भी मत दो। वो कैसे बूब्स में से गांधी जी बना देता है याद है उस वाले पिक्चर
उसको उन्होंने ऐसा थूक लगा के कर दिया भाई आधा आधा करके।
अगर तुम्हें प्रभास की पिक्चर नहीं पसंद तो तुम मुसलमान हो। ये लॉजिक है प्रभास के फैंस का।
And we gotta do it something like this. This, this, this.
Welcome Badal भाई thank you coming full circle with men of culture finally Badal is also here भाई इतनी डिमांड थी ना चैनल पे कि भाई men of culture को men of culture complete करो भाई बादल को लेके आओ।
अरे।
And we been talking about this for so long कि भाई बादल से बात करता हूँ यार बादल से बात करता हूँ। और फिर मैंने सोचा यार लिस्ट पे टॉप में था तू हमारे इस पे ठीक है? और फिर मैंने पीजे को फ़ोन किया मैंने कहा पीजे को मैंने मैसेज किया मैंने कहा यार बादल से कनेक्ट कर। That's how I reached you out and thank you भाई coming for coming taking out the time busy रहता है तू भी।
अरे कोई बात नहीं। Thank you क्या है?
और and congratulation for the new studio कैसा रहा मतलब क्या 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 मतलब क्या सीन है?
धन्यवाद धन्यवाद।
मतलब अब क्या क्या करेगा स्टूडियो से नए वाले? बस सेम ही रहेगा सेटअप या कुछ और नया भी सोच रहा है नई वीडियोस वगैरह के लिए भी?
प्लान्स तो है काफ़ी सारे बट वो होंगे नहीं मुझे खुद को पता है। तो जितना होएगा अपन उतना करेगा।
हाँ। हाँ।
अभी अभी बोल दूँगा और फिर बाद में नहीं हुआ तो फिर वो प्रेशर नहीं लेना चाहता मैं। धीरे धीरे।
ऐसा होता है ना यार कि मैं तुम प्लान तो बना लेते हो।
हाँ।
भाई मैं भाई तीन महीने से सोच रहा हूँ अनिमेश को ही पता है मैं तीन महीने से सोच रहा हूँ भाई मैं रोज रीले शूट करूँगा मैं रोज लिस्टिकल शूट करूँगा।
<laughs> नहीं होता वो नहीं होता।
नहीं होता भाई नहीं होता। और मैं बता रहा हूँ अगर तुम लॉन्ग फॉर्म कंटेंट क्रिएटर हो ना दस दस मिनट की वीडियो बना रहे हो पाँच सात आठ आठ मिनट और ऑलमोस्ट तुम हफ़्ते में दो से तीन रिलीजेस कर रहे हो तो यार तू शॉर्ट फॉर्म कंटेंट पे इतना ध्यान ही नहीं दे पाता।
हम्म। हाँ।
तेरे साथ होता है ऐसा?
नहीं टाइम ही नहीं होता। हाँ बिल मैं अब ये पीछे दीवार खाली दिख रही है ना मैं एक हफ़्ते से सोच रहा हूँ कि मुझे यहाँ दो पोस्टर लगाने हैं दोनों साइड वॉल पे ऐसे।
हाँ हाँ हाँ।
वो पोस्टर लगाने नहीं हो रहा है बताओ यार। मतलब
यार यार होता है यार मतलब तू बना लेगा स्टूडियो तूने बना लिया ठीक है?
हाँ।
स्टूडियो बन गया भाई तू मेरा स्टूडियो देख लेगा ना गराज लगता है ठीक है? <laughs> अंदर वो मैं जो लैपटॉप पे लिख के रखता हूँ उसकी शीटें कटी हुई पड़ी हुई हैं ऐसे जैसे तूने कहा था ना पोस्टर लगाने मेरे को इस दीवार के पीछे पोस्टर लगाने थे।
हाँ।
भाई मैं पोस्टर पड़े हैं मेरे पास लेकिन मैं फ्रेम नहीं करा पा रहा हूँ। तो <laughs> मुझे समझ नहीं आ रहा। योद्धा का देखा तूने? क्या लगता है योद्धा कैसी होगी?
आ, उम्मीदें हैं बट एंड में मेरे ख्याल से वो थोड़ा ज़्यादा रिडिकुलसनेस जाएगी पिक्चर।
हम्म। है ना?
उन्होंने स्टोरी तो ऑलमोस्ट पूरी रिवील कर दी थी ट्रेलर में।
पूरी स्टोरी रिवील्ड है।
पूरी वो हाँ।
मेरे को मेरे को ऐसा लग रहा है कि डायरेक्शन अच्छी होगी और एक्शन कोरियोग्राफी बहुत बढ़िया होगा।
हाँ एक्शन एक्शन सही होगी हाँ। वो
ओवरऑल फ़िल्म अच्छी होगी मतलब 80 परसेंट फ़िल्म अच्छी होगी हग्गा ना कर दे लास्ट में जाके।
हम्म हाँ। क्योंकि उन्होंने वो पूरा बता दिया अपने को कि वो पाकिस्तान में गया हुआ है और पाकिस्तान के पार्लियामेंट या जो भी गवर्नमेंट का ऑफिशियल बिल्डिंग है उसके अंदर घुस के वो वहाँ पे मार रहा है लोगों को और उसको बम से उड़ा भी दिया तो तो इसके पीछे रीजन क्या देंगे मुझे ये देखना है।
हाँ हाँ। भाई मैं, हाँ सही कह रहा है।
हाँ हाँ।
तो पाकिस्तान को तो ऐसा घोड़ी बनाया ना भाई पिछले एक साल में। <laughs> पाकिस्तान को तो बॉलीवुड ने ऐसा घोड़ी बनाया है भाई, हर पिक्चर में। बादल तू और मैं पिक्चर बनाने बैठेंगे ना, हमारे पास कोई कहानी नहीं होगी। बादल कहेगा एक हीरो ला, एक पाकिस्तान ला, पाकिस्तान को औंधे मुंह लिटा दे और जो करना है कर।
पाकिस्तान।
गदर इसका फाइन फाइनेस्ट एग्जांपल है गदर इसका, याद नहीं है तेरे को?
हाँ गदर टू। गदर टू या गदर वन?
गदर टू, गदर टू, गदर वन तो अच्छी फिल्म थी यार, गदर वन तो फिर भी बढ़िया फिल्म थी यार, क्या बात कर रहा है।
हाँ। गदर टू नहीं पसंद आई थी मेरे को बिल्कुल भी।
हम्म।
कुछ भी चल रहा था भाई।
भाई गदर टू में तो बिना पासपोर्ट के जब मन कर रहा मुंह उठाए घुस जा रहा है, ट्रक लेके पहुंच गए पाकिस्तान। ओ भाई मैं आ गया भाई, ये आ गया भाई। भाई मतलब मेरे को याद है गदर के टाइम पे लोगों को पता नहीं क्या हो गया था, लोग अपने टट्टों से सोचने लग गए थे या फिर क्या कर रहे थे।
हाँ।
मतलब इडियोक्रेसी चल रही है उस फिल्म के अंदर, एब्सोल्यूट इडियोक्रेसी पूरा।
पूरा पूरा। हाँ। कुछ भी।
बट स्टिल भाई कुछ भी चल रहा है। आ, भाई पासपोर्ट कहाँ है तेरा, तू पहुंचा हुआ है वहां पे है? <laughs> अच्छा वो वहां से आ जाता है, बेटा वहां पहुंच गया।
हाँ।
अरे कोई कम्युनिकेशन ही नहीं है बाप बेटे में, लैंडलाइन तो थे तब, लैंडलाइन से फोन कर लेता।
वही, और मतलब एक बार सनी पाजी वहां पहुंच गए फिर तो वो और भी ज्यादा चीजें अपसर्ड होने लगती हैं कि वो दोनों ही पूरे देश में घूम घूम के मारा मारी कर रहे हैं।
और हाँ।
गदर वन के अंदर भी वही था बट उसमें फिर भी थोड़ी चीजें बिलीवेबल लग रही थी कि ट्रक चेस सीक्वेंस हो गया तुम्हारा तुम बच के निकल रहे हो छुप के बैठ रहे हो।
हाँ हाँ
इसमें नहीं खुले आम भाई पूरी आर्मी से लड़ रहे हैं लोग।
भाई लोगों लोग इतने खुश थे कि उत्कर्ष शर्मा को भी एक्सेप्ट कर लिया लोगों ने कि भाई कितना बढ़िया एक्टर है क्या।
हाँ।
<laughs> भाई आंखें दर्द हो गई थी यार, देखा था तूने उसकी एक्टिंग? कोई शॉट याद है तेरे को फिल्म के अंदर से?
हम्म
मेरे को एक शॉट है जिसमें वो वो देवानंद की एक्टिंग करता है, भाई मन कर रहा था चाटा मारने <laughs> फिल्म में घुस के कि भाई तू कर क्या रहा है। तो अब ना यही होगा, तू देखियो बीएमसीएम के साथ।
अच्छा बड़े मियाँ छोटे मियाँ।
क्या लगता है कैसी होगी पिक्चर,
अहम, बस होगी बना दे बस।
क्या लगता है? <laughs> मतलब गणपत, गणपत की प्रोडक्शन हाउस है पूजा एंटरटेनमेंट।
हाँ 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 बट बट आई होप कि इस बार गणपत से तो बेटर ही गणपत से खराब क्या हो सकता है? जो भी
गणपत से खराब मत आओ तेरे को हीरोपंती, हीरोपंती,
हीरोपंती टू टू थी या थ्री थी जो भी थी। हाँ वो भी खराब थी।
अरे बह अब इससे भी खराब आएगी बागी, बागी सत्रह। एक इतने सारे पार्ट बना दिए हैं बागी ये वो, भाई किसी को पता ही नहीं है और कोई भी पिक्चर में कोई डिफरेंशिएट नहीं कर सकता, कोई भी फिल्म में कोई डिफरेंशिएट नहीं कर सकता।
बागी। बागी और हीरोपंती टू। हम्म।
<laughs> मतलब हाँ, हाँ,
अरे उन अरे अरे शिट मेरे को याद आया उन्होंने क्या किया हुआ था? लाइक लिटरल वो चीज करी थी बागी के अंदर उसका एक फ्रेम था या पोस्टर था उसी को सूट पहना के उन्होंने हीरोपंती टू का पोस्टर निकाला था।
हाँ। <laughs> अच्छा मेरे को नहीं पता ये बात, क्या क्या था, क्या था मुझे नहीं पता था ये।
हाँ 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 सर देखो उन्होंने क्या की मूवी थी बागी थ्री थी ठीक है?
हाँ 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 हाँ
उसकी शूटिंग कर रहे थे वो लोग। तो उसमें उन्होंने एक फ्रेम शूट किया हुआ था टाइगर श्रॉफ जिसमें ऐसे नीचे से कैमरा लिया हुआ है और वो ऐसे दोनों हाथ करके खड़ा है।
हाँ हाँ राइट हाँ हाँ हाँ
उसमें उसकी बॉडी दिख रही है ठीक है? बागी थ्री में। फिर उसी टाइम पे उन्होंने अनाउंस किया कि हीरोपंती टू बन रही है।
हाँ।
और उसमें उन्होंने क्या किया वही सेम फ़ोटो उसको है ना फोटोशॉप से पूरा सूट पहना दिया हाथ में बंदूकें दे दी और पोस्टर बन गया भाई वो।
हाँ हाँ।
एग्जैक्ट वही पोज वही पोस्टर वही चेहरा सब सब सेम
तो बीएमसीएम का देख ले तू बीएमसीएम उसकी कॉपी है ना? वो इंग्लिश फ़िल्म कौन सी है?
थोड़ा बहुत।
Behind the wire over the wire over the wire है।
नहीं वो नहीं देखी मैंने। ओके
अनिमेश एक बार देखियो कौन सी है ओवर द वायर यही सर्च करियो ओवर द वायर ऐसा कुछ है। उसमें ना वो है मेरे ख्याल जो वो बनता है ना कैप्टन अमेरिका का दोस्त कौन है यार वो काला?
सैम विल्सन जो एक्टर है वो एंथनी मैकी।
सैम विल्सन है। हाँ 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 एंथनी मैकी एग्जैक्टली वो वो है उस वाली फ़िल्म के अंदर। और वो कह रहे हैं कि एग्जैक्टली ऑलमोस्ट उसकी कॉपी है मैंने ऑल पढ़ा है। बीएमसीएम की कहानी के बारे में अभी तक कुछ नहीं पता है ना किसी को भी।
हम्म।
अभी तो
आ, थोड़ा बहुत हिंट दिया है कि एआई वगैरह will take over और फिर उनसे लड़ने के लिए दो लोग आएँगे।
<laughs> यार यार तूने देखा आउटसाइड द वायर फ़िल्म का नाम है आउटसाइड द वायर तो भाई तूने तूने बीएमसीएम का वो देखा? अच्छा अभी ये कह रहे हैं तीन सौ साढ़े तीन सौ करोड़ का बजट है ठीक है? अब साढ़े तीन सौ करोड़ का बजट है official figures can reach up to three seventy seven crore after तेरा मार्केटिंग और पीआर स्टंट्स जहाँ पे ये चप्पल खा के आए हैं अभी जहाँ बवाल मच गया था।
okay. हाँ।
याद नहीं है तेरे को अभी ये गए थे वहाँ पे?
चप्पल खा क्या है?
जोध जोधपुर में हुआ है कहाँ पे हुआ है? मतलब जहाँ पे लोगों ने चप्पलें मारने लग गए थे स्टेज के ऊपर फेंक दी चप्पलें पूरा बवाल मच गया इनको बंद करना पड़ गया <laughs> पूरा पूरा।
सच में?
हाँ हाँ अभी तूने देखा कैसे नहीं? अभी तो बात है दो तीन हफ़्ते की।
मैं नहीं फॉलो कर रहा हूँ मैं मैं बिल्कुल फॉलो नहीं कर रहा हूँ उसको बाप रे।
अब लोगों ने अब बीएमसीएम को तो अक्षय कुमार नहीं फॉलो कर रहा।
भाई।
भाई अक्षय कुमार का कमबैक होना चाहिए था ये और मैं तेरे को बता रहा हूँ। तूने वो देखा तूने गाने सुने तीनों?
नहीं।
भाई इतने बुरे गाने हैं ना। भाई लिप सिंक आउट है गानों में लिप सिंक आउट है भाई कुछ कुछ शॉर्ट्स में लिप सिंक आउट है उसमें।
ओह शिट अबे
भाई मतलब तू ये लगा ले कि अभी वल्ला वल्ला हबीबी आया उसमें सिर्फ़ गाने में ना वल्ला हबीबी इनको डालना था इसीलिए इसने इन्होंने एक गाने पूरा गाना बनाने के लिए एक वर्ड को इनकॉर्पोरेट करने के लिए पूरा गाना लिख दिया जिसका कोई सर पैर ही नहीं है।
हम्म।
भाई मानुषी चिल्लड़ हाँ
अच्छा हाँ उन्होंने पहले ट्यून क्रिएट करी और फिर उसके अराउंड फिर जो लिरिक्स जैसे बैठते हैं वैसे वो भरते गए।
हाँ। हाँ हाँ नहीं नहीं खाली ट्यून क्रिएट करी अब इसमें डालना है वल्ला हबीबी। क्यों? क्योंकि वल्ला हबीबी डालना है हमें वल्ला हबीबी बहुत बढ़िया चीज़ है ठीक है ये डाल देते हैं।
हाँ।
अच्छा वल्ला हबीबी तो डाल दिया अब गाने का क्या करें?
मतलब मतलब क्या होता है उसका वल्ला बेबी का?
वल्ला हबीबी का मतलब होता है वाह क्या क्या तारीफ़ है मतलब वाह बहुत ही सुंदर हो बहुत ही खूबसूरत हो तुम ठीक है वल्ला हबीबी वल्ला का मतलब होता है वाह और हबीबी का मतलब होता है समवन यू लव राइट तो वाह मेरी जान ये होता है।
अच्छा अच्छा शाबाश। अच्छा।
तो <laughs> तो इन अक्षय कुमार की नकली मूछें देखी तूने बीएमसीएम के गानों में?
हम्म हम्म। नहीं मैंने नहीं देखी भाई बच्चा हुआ मैं।
तूने बीएमसीएम तूने तूने टीजर रिव्यू करा तो था करा होगा तूने।
मैंने टीजर ट्रेलर देखा मैंने उस टाइम पे बस मैंने उसका शूटिंग शेड्यूल देखा कि जहाँ जा रहे गाना शूट कर रहे हैं।
हाँ।
ठीक है पाँच पाँच गाने उन्होंने शायद शूट किए पिक्चर के लिए जिसमें से तीन आए हुए हैं।
हाँ हाँ हाँ। हाँ।
तो तभी मैं बोल दिया कि भाई ये क्या? बाप रे।
भाई बड़े मियाँ छोटे मियाँ ओरिजिनल गाना याद है ना तेरे को?
हाँ बड़े हाँ वो सही है।
वो वो अक्षय अक्षय कुमार कह रहा हूँ वो तेरा अमिताभ सर का और उसका गोविंदा ठीक है?
सन हाँ ओके।
तो भाई वो गाना तू आज भी बजा ले लोग गाने लग जाते हैं नाचने लग जाते हैं तू नया वाला गाना सुन के देख ले। उसमें एक लाइन है मैंने उस गाने को रोस्ट किया था उसमें एक लाइन है भाई तू कॉन्फिडेंस देख। एक लाइन <laughs> मतलब लिरिसिस्ट में कॉन्फिडेंस देख और फिर उसके बाद ये अप्रूव भी किया टाइगर और अक्षय ने कोई कहे बागी कोई खिलाड़ी। ठीक है मतलब he is talking about himself और ये जब बोलता कौन है?
हाँ।
टाइगर श्रॉफ। कोई करे कोई कहे बागी कोई खिलाड़ी मतलब मेरे को बोला जाता है बागी और इनको बोला जाता है खिलाड़ी।
हम्म।
अबे उसका तो खिलाड़ी समझ आता है वो बीस साल से है इंडस्ट्री के अंदर ठीक है? भाई तेरे को और बागी बोलना कोई अच्छी चीज़ तो है नहीं ठीक है ना? बागी गाली की तरह है भाई सिनोनिमस है गाली के लिए बागी। मतलब ऐसे ऐसे तो लिरिक्स है यार गाने में कोई मतलब ही नहीं है गानों का। और ऐसा लग रहा है कि जल्दी जल्दी जैसे तू कह रहा है ना शूट किया हुआ है और शूट करके डाला हुआ है।
हाँ। हाँ।
बस फटाफट बनाओ पैक करके डाल दो। भाई ऐसा क्यों कर रहे हैं?
पिक्चर में ना हो बस पिक्चर में ना हो बस।
यार टीजर का तो मेरे को पक्का ये लग रहा है कि टीजर में टीजर में देखने के बाद ना मेरे को बहुत सारी डिस्क्रिपेंसीज दिखी।
हाँ।
ऑल दो इसका उसका इसका जो वीएफएक्स है किसने किया वो कंपनी क्या है जिसका नाम है डी नेगेटिव डी नेगेटिव जिसने काफ़ी अच्छे हाँ।
ओके उन्होंने ही। भाई वो तो अब मार्केटिंग टूल बन गए जहाँ देखो वहीं पे उनका नाम चिपकाया जा रहा है। डीनिक ने किया डीन भले ही वो पिक्चर में पाँच शॉट किए हो लेकिन डीनिक ने किया है।
हाँ हाँ हाँ। <laughs> और और भाई हाँ बोल बोल बोल।
मतलब हाँ। मतलब वही मतलब मैं ऐसे सार्केज्म में बोला एग्जैक्ट मेरे को नहीं पता पाँच किए कि नहीं बट होता है तुम हमेशा पूरा काम एक स्टूडियो को नहीं देते हो।
हम्म। हाँ। हम्म।
थोड़ा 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 सबसे करवाते हो हाँ।
ऑफ़ कोर्स हाँ। और डी नेग को तुम्हें पे भी तो फॉरेन करेंसी में करना पड़ेगा ना। तो तुम ऑफ़ कोर्स यही होगा कि तू चार पाँच शॉट्स करवा ले जो मेगा शॉट्स है जो हीरो शॉट्स हैं बाकी अपने वो बिठा ले इंटर्न जो ये बिठाते हैं जिनसे गणपत बनवाई थी उनसे बनवा लेंगे। <laughs> सौ सौ रुपए घंटा दे के वही तो किया था।
गणपत पे जिसने काम किया था ठीक है उसको अपने बायो में लिखना चाहिए कि I work in Ganapath और ग्रीन स्क्रीन मैंने ही छोड़ी थी पिक्चर में।
हम्म। <laughs> भाई पिक्चर के पिक्चर के ट्रेलर रिलीज़ और मूवी रिलीज़ के बीच में कितनी सारी चीज़ें चेंज हो गई पिक्चर में। <laughs> कभी देखा है तूने ऐसा? वो कुत्ता चेंज कर दिया था याद है?
हाँ हाँ हाँ।
ट्रेलर में कोई और
टीजर में अलग दिखाया ट्रेलर में अलग दिखाया फिर पिक्चर में वापस से पुराना वाला ही दिखाया।
<laughs> हाँ यार तेरे को क्या लगता है अक्षय कुमार की वापसी कैसे हो सकती है?
अबे यार।
How can Akshay Kumar make a very sensible very sensible comeback 500 crore club में।
पाँच सौ करोड़ क्लब तो एक्शन मूवीज़ ही जा रही हैं आजकल।
हम्म।
अक्षय कुमार मैं सोचा नहीं यार इस बारे में बट अक्षय कुमार की आ, मतलब एमएसपी क्या है? सोचने जाओगे तो लोग अक्षय कुमार को देखना क्यों पसंद करते हैं? मेरे ख्याल से हाँ तो मतलब वो अगर उस फ़ील्ड में अगर कुछ करने जाएँगे तो फिर सही रहेगा।
एक्शन और कॉमेडी
ऐसे जैसे बड़े मियाँ छोट बड़े मियाँ छोटे मियाँ कैसे निकलेगी पता नहीं बट ओवर द टॉप जाके नहीं थोड़ा बहुत रियलिस्टिक अगर कुछ करेंगे।
मेरे को ये लगता है हाँ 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 हाँ।
जैसे उनकी जो बेबी वगैरह आई हुई थी।
Baby was a fantastic film हाँ।
हाँ वै, वैसी कुछ पिक्चर करेंगे तो वो सही रहेगा।
बेबी टू अगर आती है तो लोग देखने जाएँगे, लेकिन Baby two given the fact कि बेबी वन जैसी ही बनी हो, है ना, कुछ ओवर द टॉप नहीं था, बहुत बढ़िया था सारा।
हम्म। हाँ।
और मुझे लगता है दूसरी चीज़ ये कि इसको दो साल के लिए हो जाना चाहिए गायब रेडार से and come back with a Khiladi right खिलाड़ियों का खिलाड़ी या खिलाड़ी कुछ बड़ा है, ठीक है, ऐसा कुछ आए वापसी।
हम्म। और हाँ। बट दो साल में फिर दस पिक्चरें भी तो निकालनी है।
<laughs> दो भाई दो साल में दस पिक्चरें, क्या बात कर रहा, छह महीने में आ जाती है चार पिक्चरें। अभी बीएमसीएम को तू जाने दे, बीएमसीएम के आउटरो में देख लियो, नया ट्रेलर चिपका देंगे।
हाँ।
<laughs> भाई हम्म
उनका है उनका इस साल है शायद चार या पाँच मूवीज़ है उनकी इस साल। If I am not wrong छह भी हो सकती हैं।
hmm, होंगी 200 परसेंट होंगी। अब ना उनके साथ होने क्या लग गया अक्षय के साथ कि भाई इतने सारा बल्क में खराब पिक्चरें करने के बाद ना जो अच्छी पिक्चर है ना, Mission Raniganj was not a bad film, अगर तूने देखी होगी।
हाँ।
Mission Raniganj was not a bad film वो, लेकिन किसी कुत्ते ने नहीं पूछी पिक्चर, कोई गया ही नहीं भाई, खाली।
हाँ मिशन रानीगंज अच्छी लगी थी मेरे को हाँ। हाँ। प्रॉब्लम्स थी उसमें बट क्योंकि उन्होंने चालू हुआ था कौन सी थी वो? बच्चन पांडे से ठीक है?
हाँ हाँ हाँ।
सूर्यवंशी दी उन्होंने दिवाली में फिर अगले साल स्टार्टिंग में बच्चन पांडे आई खराब।
हम्म हम्म।
फिर उसके बाद कौन सी आई थी? सम्राट पृथ्वी वहाँ से और ज़्यादा नाम खराब हो गया जो लुक को लेके सब कुछ चल रहा था ना कि बिल्कुल भी एफर्ट नहीं डालते।
हाँ हाँ। अबे सम्राट पृथ्वीराज में एक शॉट है जहाँ वो घोड़े पे राइड कर रहा है, मूछें हिल रही हैं ऐसे।
हाँ।
<laughs> There is literally a shot, मेरे को याद है मैंने उस पिक्चर में से स्क्रीनशॉट लेके वो चलाया था हमने क्लिप, वो ऐसी मूछें हिल रही हैं और एक शॉट में ना वो घोड़े पे बैठा है और उन्होंने ना फेस मास्क कर दिया उसका, कंधे हिल रहे हैं, सर ऐसे है, सर ऐसे है, कंधे हिल रहे हैं <laughs> घोड़े पे बैठ के, सर हिल ही नहीं रहा, घोड़े पे बैठ रहा है।
यार।
यार मुझे समझ नहीं आता, why do you think Akshay Akshay does this? तेरे को लगता है, अच्छा एक बात बता बाल, सच्ची सच्ची, if you are a director right, तू डायरेक्टर है या प्रोड्यूसर भी है, और मैं अक्षय कुमार हूँ और तेरे को पता है कि मैं अक्षय के लिए फिल्म लिख रहा हूँ, तूने सब कुछ लिखा, तूने प्रोडक्शन डिटेल्स डिस्कस डिस्कस भी होती ही होंगी यार, प्रोडक्शन डिटेल्स इतना बड़ा स्टार है, ऐसा तो है नहीं, हाँ ऐसा तो है नहीं कि बहन मैं एक नया न्यू कमर हूँ, राइटर डायरेक्टर बैठे हैं, कह रहे हैं जो लिखना लिख दो, कर देगा जो भी करना है, नया डायरेक्टर है, पहली चांस है।
हम्म हम्म। हाँ। हाँ। हम्म। हाँ। हम्म। हाँ हाँ। शूट करने से पहले तो हाँ।
अभी अक्षय से अप्रूवल मिलता होगा, तो तेरे को क्या लगता है Akshay does not look at the nuances in a script?
हम्म। Okay script के नुआंसेस अक्षय कुमार को लेके मतलब वो जो उनके बीच में जो खराब मूवीज़ वगैरह थी, मेरे को लगता था कि वो उतना डिटेल में नहीं जा रहे थे स्क्रिप्ट वगैरह को लेके।
Hmm hmm
वो सिर्फ़ कॉन्सेप्ट सोच रहे थे कि हाँ ये इसका रीमेक है या फिर ये एक बायोपिक है तो कर लेते हैं।
hmm right hmm हाँ हाँ हाँ
फिर उसके बाद फिर जब एक्चुअल फ़िल्म मेकिंग की बारी आई, फिर उसमें फिर वो मर गया।
मेरे को यार पता क्या लगता है, एक बीच में कौन सी पिक्चर आई थी वो जहाँ पे इन्होंने दिखाया था नैनीताल है, लेकिन वहाँ लंदन में शूट कर रखी थी पिक्चर,
कठपुतली।
कठपुतली। हाँ, हाँ, वो पूरी की पूरी पिक्चर देहरादून या नैनीताल में बता रहे थे ये, और पीछे में there is a flaw in the shot जहाँ पे गाड़ी खड़ी है और उसका नंबर है भाई, नंबर प्लेट पे लिखा है मैनचेस्टर की गाड़ी है।
हाँ। <laughs> अबे यार।
<laughs> यार, यार मुझे पता कैसे पता लगा था, मेरी बहन रहती है लंदन में, तो भाई मैंने उनकी गाड़ी की नंबर प्लेट देखी, मैं कहा बहुत सिमिलर है यार ये।
हाँ।
मैंने पॉज किया उस शॉट पे, मैंने कहा यार ये कितने चूती है, ये बोल रहे हैं ये इंडिया का सेटअप है और उन्होंने शूट सारी की सारी पिक्चर वहां करी है।
हम्म।
I mean how can you let this pass off being Akshay Kumar? वो मैं तेरे से पूछ रहा हूँ कि अगर तू अक्षय कुमार है और मैं तेरे को बोलूँ कि देहरादून हम बोलेंगे, और ये नाइन्टीज नहीं है जहाँ पे, जहाँ नाइन्टीज पे तो होता ही यही था, चौल में पिटाई हो रही है, अगला गाना स्विट्जरलैंड में, ठीक है, वो एक टेकन फैक्ट था, ठीक है, वहां कोई क्वेश्चन नहीं कर सकता क्योंकि पहले ऐसी बनती थी पिक्चरें।
हम्म। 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 हम्म हम्म हम्म, हाँ हाँ। हम्म। हाँ।
आजकल इतना कंटिन्यूटी इश्यूज इतने जबरदस्त है पिक्चर के अंदर, तो डू यू नॉट थिंक कि अक्षय कुमार का को होना चाहिए कि भाई मैं रिस्पॉन्सिबिलिटी लूं इस चीज की?
आ, अब देखो मूवी अगर शूट हो रही है ठीक है तीन मंथ या छः महीने जितना भी टाइम लग रहा है उसको शूट होने में लोग चालीस दिन बोलते हैं बट वो बैक टू बैक कभी नहीं होता।
हाँ, हम्म, हाँ,
थोड़ा एक छोटा शेड्यूल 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 और वो हमेशा से अलग अलग लोकेशन होता है।
हम्म, हाँ, ब्लॉक्स में शूट होता।
अगर पहले भी पिक्चर बनती थी अगर देहरादून है मतलब वो परमिशन नहीं मिला या कुछ भी हो गया तो तुम सेट खड़ा करके उसको शूट करते थे।
हम्म, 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 हम्म,
तो मतलब यहाँ पे भी वही किया उन्होंने बट वो नंबर प्लेट रह गया तो वो गलती आपने पकड़ ली।
हम्म,
अब ये अक्षय कुमार देखेगा आई डोंट थिंक सो कि स्टार जो है वो छोटी सी छोटी डिटेल वो मूवी के अंदर जो टेक्नीशियंस काम करते हैं वो उनकी ज़िम्मेदारी होती है।
हम्म, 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 हम्म,
इसीलिए कई मूवीज़ के अंदर जो है ना कंटिन्यूटी सुपरवाइजर और स्क्रिप्ट सुपरवाइजर वो सब कुछ होता है देखने के लिए कि जो फ्रेम में दिख रहा है वो सही है कि नहीं।
हम्म, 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 हम्म।
हाँ तो ये अक्षय
बट ये अपनी पिक्चर की स्क्रीनिंग तो देखते ही है ना, अपनी पिक्चर की तो स्क्रीनिंग देखते ही है।
हाँ देखते ही है।
अब अगर तू और मैं एक नॉर्मल कॉमन मैन पकड़ सकता है गलती, तो ये तो भाई स्टार पकड़ ही लेगा ना जो उस पिक्चर में काम कर रहा है।
हाँ। हम्म। लेकिन लेकिन जब स्क्रीनिंग की बात आती है तब तक बुलेट गोली बुलेट जो है गन में से निकल चुकी है अब तुम कुछ नहीं कर सकते।
हाँ, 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 ये
अब तुम देखो और सोचो कि रहने दो अब इसका अगली बार से काम नहीं करूँगा इसके साथ।
<laughs> वैसे मुझे लग रहा है अक्षय कुमार को या तो किसी को लोन का पैसा चुकाना है भाई, क्या करना है, कितनी पिक्चरें इतना साइन कर सकता है भाई बंदा।
<laughs>
सुरारी पुटूरू की जो रीमेक आ रही है देख लियो, वो भी नहीं चलेगी।
हाँ। हाँ हम्म क्योंकि उसका Hindi dub available है प्राइम वीडियो पे।
I am so exact exactly Hindi dub available है।
हाँ।
और एक बंदा ना इन मामलों में बहुत लकी रहा है और वो है अजय देवगन,
हम्म। हम्म।
ठीक है।
नामो निशान मिटा दो भाई लोगों तक पहुँच रही मत दो पिक्चर को।
<laughs> भाई वाइप आउट भाई, मैं वश, मैंने वश लिटरली टॉरेंट से डाउनलोड करके देखी थी कि भाई मैं देखूं तो कैसी लगी तेरे को शैतान, ओवरऑल कैसी लगी फिल्म?
लोल। मैंने वश नहीं देखी है तो उस हिसाब से शैतान मेरे को अच्छी लगी पिक्चर।
अच्छा तूने वश नहीं देखी है।
हाँ।
वश देखियो वश देखियो, मैं तेरे को भेज दूंगा, वश देखियो।
हाँ।
But Vash is at least if not ten times I would say at least twice as better as Shaitaan.
Hmm.
Film, दोनों फिल्मों में फ्लॉज हैं, वश में भी फ्लॉ है, but Vash coming from a small background, from a small setup point, उन्होंने कहानी बहुत बढ़िया लिखी, उन्होंने जो एंडिंग दी वो बहुत बढ़िया है।
हम्म।
मतलब डार्क एंडिंग्स तेरे को कम देखने को मिलती हैं हिंदी, हिंदी सिनेमा में, राइट?
ओके। हम्म। हाँ।
मतलब रीजनल सिनेमा में भी, इनफैक्ट इंडियन सिनेमा में, to put it in a colloquial term, लोग ज़्यादा प्रेफर करते हैं कि अच्छी एंडिंग हो एक, एक जो इन्होंने शैतान में करी है।
हम्म। स्पेशली जब स्पेशली जब इतने बड़े स्टार की पिक्चर आ रही है तो।
हाँ, अब यही तो, यही चीज़ तो डिफर करती है कि एक अ स्टार लाइक रणबीर कपूर जिसने एनिमल जैसी स्क्रिप्ट के साथ रिस्क लिया, and star other A list star जो कभी भी ऐसा रिस्क नहीं लेंगे एनिमल जैसा।
हम्म। hmm. हम्म हम्म,
लगता है तेरे को कि तेरे को ऐसा लगता है कि अगर रणबीर कपूर की जगह ये स्क्रिप्ट सलमान, शाहरुख, आमिर या अजय को ऑफर होते लेते वो?
हाँ। ना जैसे अब उसी को लेके लोग स्पेकुलेट कर रहे हैं कि डायरेक्टर का शाहरुख खान से मिलना हो गया तो क्या वो आ रहा है अगली पार्ट में।
हम्म हम्म
आई मैं मुझे पर्सनली नहीं लगता, मैं मैं गलत हो सकता हूँ, क्योंकि शाहरुख खान की जो इमेज बन चुकी है ना कि मतलब औरतों की तरफ उनका एक सॉफ्ट कॉर्नर होता है पिक्चरों में, और मूवीज देखने के बाद वो औरतों को लगता है कि हाँ भाई ये बहुत ज़्यादा केयरिंग है।
हम्म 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 हम्म
वो संदीप रेड्डी वांगा के तो पिक्चर कर ही नहीं सकता जिसमें वो गला पकड़ रहा है या थप्पड़ मार रहा है या गाली दे रहा है या जूते चाटने के लिए बोल रहा है।
हम्म
I don't think so कि शाहरुख खान इस स्टेज पे अपने करियर में ऐसा कोई रोल करेंगे, बट कर भी सकते हैं, I I can be wrong, but ऐसा मुझे लगता है।
हाँ हाँ हम्म एब्सोल्युटली not यार। हाँ तू सही कह रहा है, कर भी सकता है you, because डर में जो शाहरुख था वो भी शाहरुख था, ठीक है, और हमने आज जो शाहरुख देख रहे हैं वो भी शाहरुख है।
हम्म हाँ। हम्म but but difference ये हो गया कि डर में आज वाला स्टारडम नहीं था ना उनके पास।
That's the whole point.
हाँ, अभी अभी स्टारडम का जो बोझ है वो चूज करने पे मजबूर कर देता है इंसान को।
एग्जैक्टली, हाँ सही कह रहा है बिल्कुल कि आ, वो बहुत ज्यादा है यार।
हाँ।
अब बोझ इतना हो चुका है कि तू ये लगा ले बारह हजार करोड़ का प्रेडिक्टेड बिजनेस किया था 2023 में बॉलीवुड ने, जिसमें से साढ़े तीन से पांच हजार करोड़ सिर्फ और सिर्फ शाहरुख की फिल्म में लेके आई, तो इतना बोझ है, राइट?
हम्म हम्म हाँ हाँ, तीनों ने मिलके। <laughs>
अब जस्ट because संदीप रेड्डी वांगा लड़कियों को पीट देता है अपनी पिक्चर में और लॉन्डो को ये चीज पसंद है, तो शाहरुख खान वो पिक्चर साइन थोड़ी कर लेगा, <laughs> राइट?
हम्म
तो मुझे लगता नहीं कि शाहरुख, you are right कि शाहरुख वो जो चॉकलेट बॉय इमेज बन चुकी है ना, वही कैरी फॉरवर्ड होगी, वही कैरी फॉरवर्ड होगी, वो नहीं हो सकता।
हम्म
और कोई hero in place of Ranbir Kapoor तू देख सकता था एनिमल की स्क्रिप्ट में, जिसने ये एक्सेप्ट कर लिया होता कि इतनी वायलेंट और इतनी डिग्रेडेबल फिल्म है ये।
हाँ,
हाँ
मतलब वो रोल कर पाता है या नहीं वो अलग बात हो गई, बट चूज करने के लिए मेरे ख्याल से कुछ एक्टर्स कर लेते। संदीप रेड्डी वांगा का जो नाम हो गया था, अ, रणवीर सिंह कर सकता था क्या?
क्या? हाँ
मे बी
रणवीर सिंह, शायद कर सकता था हाँ कर सकता था।
हाँ?
Ranveer Singh is a good pick क्योंकि उसने पहले भी रिस्की रोल्स करे हैं।
Ranveer Singh
खिलजी का भी उसने रोल करा है जो थोड़ा डार्क था राइट उसने ये चीज़ करी है।
हाँ हाँ हाँ। वो तो विलन था बेसिकली पिक्चर का पूरा।
विलन था पूरे पिक्चर का और वो जो डार्क टोन थी उसमें और कितना वो रिस्की हो गया था याद नहीं है तेरे को कितना बवाल हुआ था उसके बाद?
हाँ। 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 हाँ।
तो he was ready to take that risk right इसके अलावा कौन था?
हाँ।
मुझे नहीं लगता इसके अलावा और कोई भी होगा। रण, रणवीर सिंह के अलावा शाहिद ले लेता लेकिन शाहिद अगर होता तो पिक्चर इतनी बड़ी नहीं होती अनफॉर्चुनेटली
हम्म शाहिद।
इतनी बड़ी नहीं हो पाती। और शाहिद ना यार एनिमल देखने के बाद ना शाहिद ना फिट भी नहीं बैठ रहा है देख रहा है।
हाँ मैं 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 इमेजिन कर लिया तो सोचा कि शाहिद में भी।
डाउट डाउट सा आ रहा है कि शायद बैठेगा नहीं। हाँ। Although he is a very capable actor
अब वो कर लेता वो बट हाँ कर लेता वो बट जो एनिमल अपने सामने देखी उसके अंदर अपन फिट करने जाए तो मे be not
हाँ। Maybe not Monkey Man India में रिलीज़ नहीं हो रही पता है?
रिलीज़ ही नहीं हो रही।
हाँ, नहीं हो रही। अभी कल कल की न्यूज़ है maybe because of the तूने देखा है ना ट्रेलर भाई I am very excited for that film number one कि वो बहुत सही फ़िल्म है।
हाँ ट्रेलर देखा है। हाँ।
और देव पटेल जो उसमें कर रहा है उसने सारा सब कुछ अपने आप किया क्योंकि वो ब्लैक बेल्ट है कराटे में मेरे ख्याल।
हम्म हम्म। अच्छा ये नहीं पता मुझे बट वो movie के राइटर डायरेक्टर एक्टर प्रोड्यूसर और सब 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 हाँ।
Black belt in one of the martial arts हाँ हाँ सब कुछ वही है। <laughs> हाँ सब कुछ वही है। और वो टाइकोंडो में पता नहीं किसी में ब्लैक बेल्ट है किसी मार्शल आर्ट्स में और उसने एक्शन कोरियोग्राफी में भी बहुत की रोल प्ले किया है।
ओके।
और यार by the trailer you you would love it right मुझे सबसे बड़ा प्रॉब्लम पता क्या लग रहा है मंकी मैन के साथ?
हम्म। hmm.
कि ये वही खिलवाड़ करेंगे हमारे रिलीजन और कल्चर के साथ।
हम्म। हम्म।
कि ये वही गरीब इंडिया दिखा देगा। अच्छा रामायण की तो इसमें बहुत सारी चीज़ें ली गई हैं ना, तूने देखा होगा।
हम्म।
रामायण से बहुत सारी चीज़ें ली गई हैं। हनुमान जी का रेफरेंस दिया गया है कि वहाँ पे उनकी पूजा करी जाती है, ऐसा है ऐसा है।
हम्म।
तेरे को क्या लगता है कि देव पटेल अगर इस पिक्चर के साथ, इंग्लिश में है ना फ़िल्म? फ़िल्म इंग्लिश में है कि हिंदी में है वो?
हम्म। हम्म
इट्स एन इंग्लिश फ़िल्म है ना?
हम्म हम्म
तो मेरे को एक बात बता कि अगर ये पिक्चर इंग्लिश में रिलीज़ हो भी जाती है इंडिया में and with the calibre of things जो हमने ट्रेलर में देखा है हो देख फ़िल्म अच्छी होगी।
हम्म।
मेरे को पता है बहुत ज़्यादा फील आ रहा था इसका ट्रेलर देख के जॉन विक वन का।
हाँ हाँ। हम्म।
ठीक है जब जॉन विक वन आने आने वाली थी ना उसका ट्रेलर आया था तो मुझे ऐसी फील इससे आई थी कि बहुत हाई ऑक्टेन सॉरी एक्शन होगा।
हाँ। हम्म।
तेरे को क्या लगता है कि इंडिया में हिट होगी ये पिक्चर अगर रिलीज़ हो जाती है तो?
हम्म। कंट्रोवर्सी कंट्रोवर्सी हो गई तो भी हिट हो सकती है क्योंकि आजकल वही चल रहा है।
हाँ हाँ कंट्रोवर्सी करो और चलो।
कंट्रोवर्सी करो चलाओ। आई थिंक क्वालिटी अच्छी लग तो रही है उस हिसाब से चल जानी चाहिए।
हम्म
बट वो अब रिलीजन को लेके कहाँ तक जाते हैं और क्या क्या दिखाते हैं वो भी मैटर करेगा कि रिलीज़ होगी कि नहीं पिक्चर
हम्म हम्म। यार अब वही वाला सीन है ना कि तू रिलीजन को पकड़ तो लिया तुमने इसमें और अंडरटोन्स भी होंगी।
हम्म।
ट्रेलर में इतना तो क्लियर है कि अंडरटोन्स होंगी रिलीजियस। अब ये देखना है कि कहानी कैसी होती है और उसको वो कैसे करते हैं। But English as a English as a first language film में तेरे को लगता है लोगों को पेनिट्रेट कर पाएगी ये?
हाँ। हाँ।
हाँ क्यों नहीं? आई थिंक कर लेगी क्योंकि आजकल मतलब जितना मैं देख रहा हूँ ग्राउंड पे मेरे यहाँ पे भी मोस्टली पहले हिंदी मूवीज लगती थी बट जब हॉलीवुड की अब कोई पिक्चर आती तो इसका इंग्लिश शो पहले लगता है।
अच्छा।
वही वही सेम अगर हम लोग ओपनहाइमर वगैरह देखेंगे तो उसने भी इंग्लिश में काफ़ी ज़्यादा कलेक्शन किया।
अच्छा। हम्म। पर ओपनहाइमर तो तेरे को पता है ना नोलन की फ़िल्म थी।
हाँ नोलन के नोलन की मूवी थी यप।
तो तो वो कंपेरेबल नहीं बन बैठेगा उससे।
हाँ।
अगर अगर जैसे कोई बहुत बड़े फ्रेंचाइज की फ़िल्म आ रही है या फिर टैरेंटिनो की कोई फ़िल्म आएगी नो डाउट वो इंग्लिश फ़िल्म है लेकिन चलेगी।
हम्म।
बट मंकी मैन के साथ मेरे को ये लग रहा है कि मंकी मैन इसने बनाई हॉलीवुड के लिए है फ़िल्म।
हाँ हाँ हाँ।
बट इसकी बट इसकी जो टारगेट ऑडियंस है ना वो समहाउ इंडियन हो जाएगी क्योंकि हॉलीवुड में ये पिक्चर मेरे को नहीं लगता कि इसका हॉलीवुड बॉक्स ऑफ़िस कलेक्शन बहुत ज़्यादा होगा to be very honest that's what I think क्योंकि अभी भी as a South Asian star name two stars जो अकेले South Asian stars brown people जो पुल ऑफ़ कर सकते हैं हॉलीवुड में एक पूरी फ़िल्म को।
हम्म। okay okay. hmm. hmm. hmm.
कोई भी दो बंदों का नाम बता मेरे को जो तेरे दिमाग में आते हैं। कुमाल कुमाल नानजियानी नाम है ना उसका?
हाँ।
कुमैल कुमैल कुमाल है I am sorry about the हाँ हाँ इटर्नल्स में था वो भी कुमैल।
जो इसमें था Eternals में था। हम्म।
कुमैल नानजियानी भी वो भी अकेले पुल ऑफ़ नहीं कर सकता।
हम्म।
As a brown guy pulling off an entire hit film in in Hollywood is almost impossible still दूसरा कोई बता कुमाल कुमैल के कुमैल के बाद बाद है ही नहीं कोई और।
hmm. lead पे।
कौन है दूसरा ब्राउन पर्सन
हम्म। हम्म, नहीं अभी तो कोई नाम नहीं क्लिक हो रहा।
कोई नाम नहीं है।
हम्म।
आज तक आज तक बोला जाता है इंक्लूजन ये इंक्लूजन वो, लेकिन आज तक साउथ एशियन रिप्रेजेंटेशन हॉलीवुड में, ठीक है?
हम्म।
कॉमिक वर्स को भी उठा ले, पूरा का पूरा जितना भी कॉमिक तेरा पूरा का कॉमिक मेटावर्स है तेरा डीसी मार्वल इसमें अब इंक्लूजन आने लगी है पिछले दस सालों में, इससे पहले इंक्लूजन नहीं थी कहीं पे भी।
हम्म। हम्म नहीं थी।
कहीं पे नहीं तू तो इतना देखता है राइट तू तो इतना कुछ देखता है, तेरे को क्या लगता है कि और ज़्यादा इंक्लूजन होनी चाहिए? कुणाल नैयर जिसने सही बताया, कुणाल नैयर तो गायब ही है, कहाँ है कुणाल नैयर आजकल?
हम्म।
अकेले पिक्चर थोड़ी हिट करा सकता है कुणाल नैयर।
नहीं एज अ लीड मुश्किल बनना ही बहुत मुश्किल है हिट कराना तो छोड़ ही दो।
हाँ हाँ।
मतलब एक हॉलीवुड की मूवी।
यार तो एवेंजर्स में तेरे को क्या लगा कि एवेंजर्स का अभी जो एमसीयू के साथ हो रहा है the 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 complete call जो हो गया है शो उनका ऑल्दो मैं तेरी तरह हार्डकोर फॉलोअर नहीं हूँ but I still know the woke agendas the the communities they are chasing to get their target audience to तेरे को क्या लगता है क्यों हो रहा है ये?
हाँ। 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 हाँ।
Why why is this happening why is MCU doing this
okay ये मतलब सिर्फ़ मार्वल नहीं बल्कि सभी जगह अप्लाई होता है। तुम मूवी देख लो या कोई नॉर्मल बिज़नेस जब कोई चीज़ बहुत ज़्यादा बड़ी हो जाती है ना तो उसके अंदर ऐसे लोग आ जाते हैं जो प्रोबेबली वहाँ होना डिजर्व नहीं करते।
hmm hmm hmm
और अगर वैसे लोग लोगों के हाथ में डिसाइड डिसीज़न लेने वाली पावर आ गई तो फिर तो आपके लग गए। ठीक है?
hmm
और आई थिंक कि यही हुआ मार्वल के साथ। उन्होंने एंड गेम तक काफ़ी सही किया क्योंकि एक बंदा सब कुछ तुम्हारा देख रहा था।
hmm hmm hmm
फिर उसके बाद जब वो पूरा फैल गए कि उनको वेब सीरीज़ भी बनानी है, साल में तीन तीन चार चार पिक्चरें भी निकालनी है तो मेरे ख्याल से वो बंदे का जो कंट्रोल था कि वो हर एक चीज़ को ओवरसी करता था, वो उससे कम हो गया।
hmm hmm
अब उसके बाद किसने कौन रिस्पॉन्सिबल है ये मेरे को नहीं पता। बट आई थिंक कि काफ़ी सारे दूसरे लोग हैं जिन्होंने छोटा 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 डिसीज़न लेके मार्वल को <laughs> आज इस स्टेज पे लेके आए वो नीचे गिरा के।
हम्म। हम्म। That's true. मतलब तू ये सही कह रहा है कि इतने सारे लोग इन्वॉल्व हो जाते हैं, एक चीज़ जब बहुत ज़्यादा बढ़ी जाती है, बहुत सारे लोग इन्वॉल्व हो जाते हैं, और जब बहुत सारे लोग इन्वॉल्व होते हैं और वो सारे लोग मोस्टली लेफ्ट लीनिंग आइडियोलॉजीज के हों, एमसीयू मेरे हिसाब से है वो इस चक्कर because they wanted to turn woke.
हम्म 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 हम्म
What do you think about that?
okay.
Woke नैरेटिव बहुत है एमसीयू में, बहुत है, अब बहुत होने लगा है।
आ, कुछ कुछ हम्म हम्म हाँ
जि-, जितनी भी इनकी टीन हीरो फिल्म्स हैं उनमें देख तो कितना ज़्यादा वोक नैरेटिव है। हाँ तो क्या कह रहा था?
हम्म आ, मतलब कहीं कहीं लगता है कि ये तुम तुम जानबूझ के कर रहे हो वो शायद दिखाने की ज़रूरत नहीं थी।
हम्म।
अगर तुम दिखा रहे हो तो पूरे कमिटमेंट के साथ दिखाओ।
हाँ। राइट।
आ, जैसे मेरे को एक एग्जांपल याद आ रहा है black Panther Wakanda forever में था क्या?
हम्म। हम्म, हम्म, पता नहीं।
आ, उसमें जो डोरा मिलाजे होती है उसकी जो बॉडीगार्ड्स होती है औरतों की पूरी टीम होती है वो उसको उसका काफ़ी छोटा सीन दिया हुआ था जिसमें एक कैरेक्टर का तुम रिलेशनशिप दिखा रहे हो कि वो किसी और एक महिला के साथ रिलेशनशिप में।
राइट, राइट, हाँ, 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 हाँ। हाँ। हम्म, हम्म।
तो मतलब सही है बट तुम उस करना क्या चाहते हो? अगर तुम उस कैरेक्टर की डेप्थ दिखाना चाहते हो तो और सीन्स इंक्लूड करो। आपने सिर्फ़ एक छोटा सा हिंट डाल दिया कि नहीं इसका ये है तो <laughs> वो मेरे को थोड़ा फोर्स लगा कि इसकी ज़रूरत नहीं थी।
हम्म। हम्म। उसको स्लाइट, स्लाइट हिंट पुशिंग बोलते हैं ना, मतलब वो हिंट दे दिया है कि भाई हाँ, हाँ,
हाँ धीरे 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 करके हाँ आप पहले उसको नॉर्मलाइज करो फिर आप उसको पूरा फुल इन जाओ ऐसा।
राइट, हाँ, तो इन्होंने हिंट ड्रॉप पर बस ये बता दिया कि हाँ भाई यहाँ पे हमने होमोसेक्सुअल रिलेशनशिप दिखा दिया है, and that is what we stand for.
हम्म हम्म
जैसे तूने कहा कोई कैरेक्टर की डेप्थ नहीं होगी, कोई दोनों के रिलेशनशिप की डेप्थ नहीं होगी, जस्ट इसका रीजन क्या है, why, why have you put this in, right?
हम्म। <laughs>
अच्छा, सेम इटर्नल्स में भी ऐसा ही था, अनिमेश बता रहा है सेम इटर्नल्स में भी ऐसा ही था।
ओके हाँ इटर्नल्स में उसका था। बट इटर्नल्स में आई थिंक दैट वर्क क्योंकि वो पूरा उसका बैकग्राउंड दिखा देना कि वो इतने सालों से रह रहा है ठीक है but he still connected to humans या जो कुछ भी था उसकी फैमिली है वो क्या कर रहा है अभी और वो क्यों लड़ना नहीं चाहता तो उसका एक रीज़न दे रहे थे कि उसकी एक फैमिली है वगैरह वगैरह जो भी अडॉप्टेड वगैरह।
हम्म, hmm, hmm, राइट, हाँ, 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 राइट, हाँ,
तो आई थिंक वहाँ वो चीज़ चलती है बट जहाँ आप ज़रूरत नहीं है वहाँ पे भी कर रहे हो तो that is wrong I think.
That is wrong. और मेरे को लगता है वो इतना ज़्यादा एजेंडा पुश हो चुका है हर जगह दैट मार्वल जो था एटलीस्ट, पता है मैं, मैं बत्तीस साल का हूँ and I literally grew up watching initial Marvel movies.
हम्म hmm
जैसे तू तो आजकल देखता है राइट, तू you are completely into pop culture, मैं इतना नहीं हूँ।
हम्म हम्म हम्म
मैं पहले स्पा-, सारी जब मैं टॉबी मैगवायर वाली स्पाइ-, स्पाइडरमैन आती थी, जब अपने पीक पे था, अ, तेरा ये, अ, वुल्वरीन, तब मैंने देखा सारा का सारा ह्यूज जैकमैन वाला।
हम्म हम्म हम्म
तब के और अब में स्टार्क डिफरेंस है यार चीज़ों में। तो पुरानी कोई भी एमसीयू उठा ले, दे आर अनअबैशड, अच्छा एक्शन मिलेगा, बढ़िया स्टोरी मिलेगी तेरे को, कोई वोक एजेंडा पुश नहीं हो रहा है।
हम्म
ये इंक्लूजन का चूतियापा, मतलब इट इज अ चूतियापा because inclusion exists on a spectrum, और ये बहुत ज़्यादा एनवेलप पुश कर रहे हैं उस चीज़ का।
हम्म
तो मुझे लगता है inclusion is a very good thing, you should include, but inclusion के नाम पे तुम खिचड़ी मत बनाओ ना, और जबरदस्ती मत करो इंक्लूजन, समझ रहा है?
हाँ it should have a purpose in the movie कि हाँ भाई कैरेक्टर कैरेक्टर वो है उस इम्पैक्ट पड़ रहा है या जो कुछ भी है डेवलप हो रहा है तो नहीं आप बस डालने मतलब इस चीज़ का और भी हिंट्स है जैसे तुम इन्फिनिटी वॉर में देख लो उन्होंने एक छोटा सा सीक्वेंस डाला हुआ था कि जहाँ पे सारी औरतें एक साथ मिलकर लड़ाई करती है।
एग्जैक्टली, हाँ। हाँ।
फिर उसके बाद वो एंड गेम में एक स्टेप और ऊपर चले गए जहाँ पे वो सब लाइन पे आके खड़ी हो गई और एक सेकंड तुमको बैटल नहीं करना है तुम आके पोज मार रहे हो यहाँ पे सारे के सारे।
हाँ हाँ हाँ। हाँ। यार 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 मेरे को एक चीज और समझ नहीं आती। ये बायो बायो को भूल जाते हैं क्या? बायोलॉजी कंप्लीटली भूल जाते हैं क्या एक्शन सीन्स लिखते हुए? No matter how good of a fighter a woman is body mass उसका एक मर्द से कम ही रहेगा at the end of the day समझ रहा है?
हाँ। हम्म
अगर एक 50-60 किलो की extremely muscular extremely talented fighter लड़की एक सौ सवा सौ किलो के चूतिया से भी लड़ती है ना, वो उसको भी दबा लेगा जस्ट because उसका बॉडी मास ज्यादा है राइट ये मैंने बहुत कम फिल्मों में बहुत एक्यूरेट तरीके से देखा है। और वो कि हाँ कि लड़की ने पूरा का पूरा जोर लगा दिया अपना but at the end of the scene the man has to overpower the woman there क्यों? क्योंकि टेस्टोस्टेरोन क्योंकि बायोलॉजी बहुत कम चांसेस ऐसे होंगे कि भाई अगर एक सौ किलो का मर्द है जो साढ़े छह फुट का है, जो ऐसे पिक्चरों में दिखाते हैं, ये जाती हैं तलवार लेके हू हू करके मार दिया right but the whole point is you are fighting a male who would under underpower you sometimes तो मेरे को वो थोड़ा सा क्रिंज लगता है कई बार just because you want to push कि भाई औरतें लड़ ऑफ कोर्स औरतें लड़ सकती हैं। वो कौन सी थी? वो कौन है यूएफसी फाइटर जिसका नाम है जो बीच में काफी पॉपुलर हुई थी यार फिल्मों में भी आई थी फास्ट एंड फ्यूरियस में आई थी। अरे यार Ronda Ronda Rousey Ronda Rousey Ronda Rousey देखी तूने फास्ट एंड फ्यूरियस देखी होगी उसमें फाइटिंग सीन था।
यूएफसी fighter okay okay
तो रोंडा राउजी वर्सेस एक वो होता है ना वो जो दूसरी लड़की है कौन है जो उसका लव इंटरेस्ट बनती है। यार why am I forgetting all their names
Dominic का Dominic का लव इंटरेस्ट बनती है।
हाँ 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 Michelle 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 Rodriguez Michelle Rodriguez हाँ।
okay हाँ ध्यान में हाँ हाँ।
तो उन दोनों का फाइट सीन देख वो कितना अच्छा तरीके से कोरियोग्राफ्ड है और वहां पे भी Ronda Rousey beats the shit out of Michelle Rodriguez क्यों?
हम्म। okay
क्योंकि उन्होंने समझा कि एक फाइट सीन ऐसे लिखा जाना चाहिए।
हम्म
मुझे बहुत अजीब लगती है चीज़ तू सही कह रहा है कि हाँ भाई वहां पे औरतें आके लड़ने लगी फ्रंट लाइंस पे आ रहे हैं। आज भी फ्रंट लाइंस पे अगर तू आर्मी फिल्म्स देखेगा फ्रंट लाइंस पे तेरे को औरतें लड़ती कभी भी नहीं दिखेंगी। There is there is a reason for that और इसका ये मतलब नहीं है कि औरतों औरतें कमजोर हैं। कहीं पे भी मैं ये नहीं कह रहा हूँ।
हम्म
और यहाँ यहाँ पे आदमी ज्यादा है। ऐसा कुछ नहीं है। Everybody plays their part in the film और अगर स्क्रिप्ट यही चीज ध्यान में रख के लिखी जाए ना तो मुझे लगता है टेन टाइम्स मोर अपीलिंग हो जाती है एक script that's what I think
हम्म hmm front line पे लड़ने की बात होती है तो कुछ कैरेक्टर्स हैं जो like they literally deserve to be on the front line जैसे कैप्टन मार्वल हो गई बहुत ज़्यादा स्ट्रांग है।
हाँ राइट एग्जैक्टली
ठीक है? वांडा हो गई वो बहुत ज़्यादा स्ट्रांग है बट मतलब वो <laughs> आप लाइन से आगे पोज में खड़े हो दैट्स व्हाट अबसर्ड मुझे लगा वो कि तुम यहाँ वहाँ लड़ाई करने के बदले all of them just come and stand there pose लेके कि हाँ चलो अब हम लड़ते हैं।
हम्म हाँ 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 हाँ। और बहुत गिमिकी था वकांडा फॉरएवर में बहुत सारी चीजें ना मुझे बहुत ऑलमोस्ट बॉर्डर लाइन क्रिंज लगी गिमिकी लगी राइट कि पूरी की पूरी फोर्स चल ठीक है fair enough you made the made the film about women right औरतों के पास कितनी पावर है, वो भी चला सकती हैं, बिल्कुल चला सकती हैं।
हाँ।
That's the whole point but at the end of the day अगर तू कलेक्शन चेक करेगा वकांडा वन और वकांडा टू की what was it how many
हाँ फ़र्क बहुत ज़्यादा है ब्लैक पैंथर क्योंकि ब्लैक पैंथर वन जो है वो काफ़ी कनेक्ट कर गई थी लोगों से। काफ़ी कल्चर का पार्ट हो गई थी पार्ट टू नहीं कर पाया वो।
exactly हाँ हाँ। इन्होंने यही किया था ही मैन के साथ, जो अभी ही मैन रिलीज़ हुआ था लास्ट ईयर तूने देखा था वो?
नहीं।
भाई उसको ही मैन को बस एक पुसी देने की वजाइना देने की वो थी। एक <laughs> उसको अंडरगारमेंट्स और वजाइना दे देते तुम तो और तुम उसको बिल्कुल लड़की बना दो। भाई उन्होंने इतना वाटर डाउन कर दिया वो ही मैन मैं ही मैन देख देख के बड़ा हुआ हूँ, ठीक है?
ओके
स्केलेटोर उसमें आता है भाई He Man is He Man right उसका नाम ही मैन है। He's full of testosterone, he's a huge guy, he's built like a bodybuilder and he's supposed to do things like that, right? भाई वो पता नहीं क्या कर रहा है। A woman is calling shots in the जो कभी भी कॉमिक का पार्ट था ही नहीं।
ओके
जो कभी भी कॉमिक का पार्ट था ही नहीं। <laughs> It's I astounded with this thing कि क्यों ऐसा करते हैं। ओनली वन मूवी जो मेरे को याद आती है, अगर हम बात कर रहे हैं कि अगर उसकी फेमिनाइजेशन करी जाए let's put it that way तो मुझे लगता है मैड मैक्स फ्यूरी रोड को बहुत बढ़िया तरीके से करा गया था।
हम्म। वो काफ़ी सही थी picture yup
Mad Max Fury Road was one film की जहाँ पे तेरे को दिख रहा था कि भाई एक औरत है and she is calling the shots और भाई आधे पिक्चर में तो उसका मुँह ही नहीं दिखता टॉम हार्डी का।
हाँ।
और अगर तू ओरिजिनल मैड मैक्सेस देख लेगा इनिशियल मैड मैक्स तो उसमें तेरे को दिखेगा कि भाई hero is calling the shots but Fury Road में नहीं था ऐसा। फ्यूरी में चार्लीज थेरॉन का character was doing the whole thing Kill Bill was another film Kill Bill में भी बहुत बढ़िया तरीके से स्टोरी टैरेंटिनो ने एक वुमन बेस पे रखी थी।
hmm kill bill भी।
तो these are the films जहाँ पे विमेन एम्पावरमेंट को एक्चुअली में तुम देख रहे हो, ना कि तुम कोई एजेंडा पुश कर रहे हो।
हम्म।
The script has been written not keeping in mind women empowerment but keeping in mind the core character ये ऐसी फिल्म है।
हम्म।
टैरेंटिनो की लेटेस्ट कौन सी देखी तूने?
आ, मैंने देखी थी मैंने पल्प फिक्शन अभी रिसेंटली वापस चेक करी। मैंने पल्प फिक्शन सबसे पहले कब देखी थी जब होता है ना कि इंसान को सिनेमा का कीड़ा लगता है और फिर वो देखता है कि वो क्या कौन कौन सी पिक्चर है लोग मानते हैं।
हाँ। हम्म। हाँ हाँ हाँ।
अच्छा पल्प फिक्शन है क्या चलो देख लेते हैं। और देखते फिर तो लगता है कि ठीक ही है इतना क्या बोलते हैं।
हाँ।
मतलब मैंने उस ज़माने में देखी थी उस टाइम पे जब नया नया एक्सप्लोर कर रहा था।
हाँ। हाँ हाँ हाँ।
तो तब मुझे समझ में नहीं आई थी वो बट अब मैंने जब उसको वापस से देखा तो सिर्फ़ सिर्फ़ डायलॉग और स्टेजिंग से जो सस्पेंस बिल्ड करता है वो बंदा।
हम्म। हम्म। कि अब रेस्टोरेंट में होगा क्या?
जब वो पहले जाते हैं।
अब रेस्टोरेंट में होगा क्या?
हाँ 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 वो हो गया और फिर उसको पकड़ के छोड़ दिया फिर चलो अब दूसरी तरफ़ चलते हैं।
हाँ। हाँ हाँ।
ये लोग कहाँ गए? एक रैंडम अपार्टमेंट में घुस गए कुछ लेके आने के लिए। वहाँ पे भी जाने से पहले दस मिनट सिर्फ़ फीट मसाज की बात हो रही है और वो इतना इंटरेस्टिंग है सुनने में।
राइट <laughs> हाँ।
लाइक कुछ नहीं एक्शन नहीं चाहिए दुनिया जहाँ की बातें नहीं हो रही हाँ सिर्फ एक गाड़ी में बैठे और सिर्फ बोले जा रहे हैं फीट मसाज के ऊपर।
Just just dialogue just dialogue हाँ। अरे वो स्टैंड ऑफ़ वाला सीन कितना सही है जब वो गन निकाल लेते हैं सारे। सैमुअल एल जैक्सन गन निकाल के उसको पॉइंट करके रखता है वो पाँच मिनट तक बोलता ही रहता है राइट और सैमुअल एल जैक्सन ऐसे डायलॉग डिलीवर करता है ना एक वो और एक डेंजल वॉशिंगटन इन दोनों को ना तू इनका मोन्टाज देख ले तू दस दस मिनट का।
हाँ वो हाँ पूरा। हाँ हाँ।
When they start speaking you would not get bored और टैरेंटिनो की कोई भी फ़िल्म में देख ले सारे एक्टर्स का यही है।
hmm
डायलॉग सबसे बड़ा रोल प्ले करता है।
हम्म हाँ पिक्चर में।
लोगों को लगता है कि गोर बहुत बड़ा रोल प्ले करता है टैरेंटिनो के फिल्म्स में जो कि करता है नो डाउट करता है।
हम्म।
बट टैरेंटिनो की फ़िल्म में सबसे बड़ा रोल प्ले करता है डायलॉग द हेटफुल एट देखी तूने?
डायलॉग का। नहीं वो नहीं देखी।
अबे तू हेटफुल एट देख। हेटफुल एट भाई अभी तू तेरे को यहाँ के डायलॉग में पल्प फिक्शन में मज़ा आ रहा है ना। हेटफुल एट डायलॉग पे ही है पूरी picture. The entire film has been shot in a cabin and outside of that cabin that's about it.
okay. okay. हाँ।
Snow storm के अंदर पूरी पूरी पिक्चर शॉट है। वहीं स्लेवरी भी आ जाती है वहीं स्लेव का मालिक भी आ जाता है। एनिमल का कंपैरिजन जिस हिसाब से औरतों को ट्रीट किया गया है ना हेटफुल एट से किया गया था। उसमें ना एक बंदी बना के लेके जाता है वो। अनिमेश उसका नाम चेक करियो Richard I am forgetting the name again अरे वो बंदी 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 मतलब वो कैप्टिव कैप्टिव बंदी नहीं गर्ल गर्लफ्रेंड नहीं गर्लफ्रेंड नहीं।
बंदी बना के लेके जाता है। ओके अच्छा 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 बंद ओके ओके।
हाँ, तो वो ना वो वो एक आउटलॉ होती है। मतलब ये बहुत पुराने टाइम में 1800s में या 1900s में बेस्ड है अर्ली 1800s में बेस्ड है इनफैक्ट तो वहाँ पे क्या होता है बाउंटी हंटर्स होते हैं।
हाँ। हाँ।
तो बाउंटी हंटर होता है वो वो उसको ले जाता है और उसको ना हाथ से चेन से बाँध रखा होता है।
हाँ।
वो लड़की कुछ भी बोलती है ना उसके मुँह पे कोनी मारता है वो। प्रॉपर सीन्स हैं जहाँ वो लड़की को पीट रहा है भाई जहाँ भी वो कुछ बोलती है ना वो बोलती है स्मॉल ये है वो भाई वो घूसा मारता है उसके पेट में और मुँह पे। इतनी वायलेंस है ये अंडर फायर आ गया था Tarantino for the same exact reason for this film as well but बहुत बढ़िया फ़िल्म है।
okay okay.
एक और फ़िल्म देखियो रिजर्वॉयर डॉग्स देखिए।
नहीं।
कांटे देखिए तूने?
नहीं।
हिंदी वाली। अगर कांटे देखेगा ना कांटे उसका एग्जैक्ट रीमेक है रिजर्वॉयर डॉग्स का।
नहीं।
टैरेंटिनो की सारी फ़िल्में देख तो by the end of his last film you would realise that people like Tarantino and Nolan rarely come across.
hmm काफी।
जब मैंने टैरेंटिनो को एनिमल के बाद कंपेयर किया था ना संदीप रेड्डी वहाँ का अपने रिव्यू में बहुत बवाल मचा था हमारे रिव्यू का उसका एनिमल वाले का बहुत बवाल हुआ था। तो लोगों ने कहा था तुम कैसे कंपेयर कर सकते हो? तेरे को नहीं लग रहा था कि it was the flavour was a lot Tarantino like Animal देखते हुए?
हम्म हम्म, नहीं मेरे को याद हाँ।
Dialogues were extensive gore was extensive ठीक है? कैरेक्टर्स की ब्रैशनेस वाज एक्सटेंसिव
ओके।
हम्म। नहीं बट I feel कि टैरेंटिनो मूवी मतलब ये सब कुछ तो है बट उसी मूवीज के अंदर ना एक स्टाइल होता है जो तुम जब देखते हो ना तो वो तुम फील करने लगते हो कि हाँ जैसे जैंगो अनचेन्ड हो गई।
हाँ। हाँ। हम्म। हम्म।
उसको उसको एक काफी स्टाइलाइज तरीके से वो शूट करता है और वो तुम फील करने लगते हो बट जो आई थिंक वांगा की मूवीज के अंदर मिसिंग है।
हम्म। हम्म। तो तेरे को वांगा की फिल्म्स में स्टाइलाइजेशन नहीं दिखती?
वो बस
That's what you feel.
Tarantino जैसी नहीं दिखती।
हम्म।
इस, उसकी है अलग है उतना जैसे अब मैं याद करने आ रहा हूँ तो मेरे को वो फीलिंग याद नहीं आ रही जो एक स्टाइल वाली फीलिंग है ना जो मैं जब मैं जैंगो देखता हूँ तो फिर वो मेरे को याद है कि उस टाइम का जो डायलॉग बोलने का तरीका हो गया जिस तरीके से उसने कैमराज वगैरह शॉट किए शूट किए हुए थे तो वो वो एक फीलिंग मेरे माइंड में क्रिएट करता है ठीक है टैरेंटिनो का जो कि मैं वांगा के अंदर उतना है।
हम्म। हम्म। हाँ। हाँ हाँ। हम्म हम्म। हम्म। देखो वांगा के बारे में सबसे आउटस्टैंडिंग चीज क्या लगती है?
Okay the use of music पिक्चरों के अंदर जैसे सीन्स के अंदर ही गाना डाल देना ठीक है यूजुअली मूवी को क्या करते हैं कि आप कट करके हीरो हीरोइन कहीं और बट नहीं मतलब एक तो गाने अच्छे होते हैं और वो मूवी के अंदर फिट होते हैं गाना और एक जो एक एजीनेस है ठीक है लोग ये काफी पकड़ेंगे उससे वांगा को कि एजीनेस दिखाने से बंदा डरता नहीं है बिल्कुल
हम्म। हम्म। हम्म हम्म। <laughs> हम्म। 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 हम्म।
वो उसको पूछता है बोलता है तेरा पेलिस बहुत बड़ा है मैं सर पकड़े हुआ, एक सेकंड ये अपना हीरो पिक्चर का मेन कैरेक्टर ऐसा डायलॉग बोल रहा है ठीक है।
हाँ। हाँ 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 ये देख एक नहीं बहुत सारे थे।
हम्म।
एनिमल ना मैं एनिमल जब इंडिया में रिलीज हुई थी उससे छह घंटे पहले हमारे यहाँ रिलीज हो गई थी कनाडा में। तो जब मैं फिल्म देख के निकला था ना मेरे को 200% पता थी ये बात ये पिक्चर फर्स्ट शो के बाद ना जो गंद मचाने वाली है जो बवाल मचने वाला है ना वो ब्रास रैप वाला सीन पीरियड वाला सीन राइट वो सारे dialogues they would put people off and on their toes और वही हुआ एग्जैक्टली वही हुआ।
हाँ। हाँ। hmm. हाँ। हम्म। हम्म।
जब जब तेरे घर वालों ने देखी है Animal how was their reaction?
नहीं मेरे को नहीं लगता देखी होगी। मेरे घर वाले मेरे घर वाले मतलब मूवीज वगैरह देखते हैं घर पे ही देखते हैं वो और वो पुरानी ही देखते हैं पूरा।
Netflix ने हाँ। हम्म। हम्म।
अभी टीवी है वाईफाई है नेटफ्लिक्स वगैरह सब बट उनको यूट्यूब पे पुरानी पिक्चरें देखनी है।
अच्छा। हाँ। <laughs> हाँ ये होता है ये होता है। अरे तूने वो देखा एप्पल पे गॉडजिला शो?
हाँ मोनार्क
कैसा लगा? हाँ Monarch legacy of monsters legacy of monsters हाँ।
legacy of the monsters हाँ अच्छा लगा।
कैसा था?
मैं मैं वो हर हफ्ते देख रहा था ठीक है बट फिर बीच में एक पॉइंट आया जब लगा कि ठीक है अब देखेंगे जो जब होगा तब क्योंकि वो थोड़ा मेरे को लग नहीं रहा था कि कहीं जा रहे वो एपिसोड्स भी काफी लंबे थे उसके।
हम्म हम्म। हाँ। हम्म हम्म हम्म।
आई थिंक सिक्स तक मैंने थोड़ा रुक गया फिर बाद में जब पता चला कि एंड उसका काफ़ी सही है तो फिर मैंने चेक किया और एंड उसका काफ़ी सही था।
हम्म हम्म। हम्म। का, काफी सही है। मैंने मैं अभी तक एंड तक पहुँचा नहीं हूँ।
हम्म।
तू तो हफ्ते में देख रहा है मैं तो महीने में एक या दो एपिसोड दो ऐसे करके देख रहा हूँ उसको। मैंने शुरू में थोड़ा सा बिंज किया था फिर वो कंसिस्टेंसी टूट गई।
हाँ।
तो लेकिन as a show creating Godzilla into a show was very interesting to see.
hmm.
जहाँ पे उन्होंने वो पूरा का पूरा वो दिया है और सारी एक्टिंग्स भी अच्छी है।
बहुत ज़्यादा। हम्म हम्म हम्म।
अच्छा एक शो के हिसाब से वीएफएक्स भी बुरे नहीं है, अच्छे भी नहीं कह सकता मैं, लेकिन एक शो के हिसाब से बहुत बढ़िया वीएफएक्स है।
बिल्कुल नहीं। हाँ। शो के बजट से। ऊपर से मतलब जो यूनिवर्स है उनका पूरा मॉन्स्टरवर्स का उसका अब तक का सबसे बड़ा कंप्लेन यही था कि आप मॉन्स्टर्स दिखा रहे हो बट इंसान वाला एस्पेक्ट हमेशा मिसिंग था।
हाँ हाँ। हम्म। नहीं दिखा रहे। पर इन्होंने इंसान वाला एस्पेक्ट भी तो बहुत ज्यादा ठूस दिया ना।
वो कभी भी उतना हाँ।
गॉडजिला दिखता ही कितना है पूरे के पूरे शो में, तेरे को गॉडजिला चार या पांच बार दिखता है मुश्किल से।
तो तो वही उन्होंने इस बार क्या किया कि जो कंप्लेन थी कि इंसानों का फैक्टर उतना नहीं समझ में आ रहा आप सिर्फ़ मॉन्स्टर को जाओ लड़ते हुए देखो और घर चले जाओ।
हम्म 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 हम्म
तो इस बार उन्होंने पूरा शो जो है कि इंसान कैसे रह रहे हैं उस दुनिया में।
हम्म हम्म
आप देख रहे हो जापान के अंदर यहाँ स्टिकर लगा हुआ है गॉडजिला का वहाँ लगा हुआ है तो वो एक जो खौफ का माहौल होता है कि तुम स्कूल भी जा रहे हो तो फिर हाँ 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 जाओ वही हाँ पूरा हम्म
हम्म हम्म वो बड़ा अच्छा बनाया उन्होंने। हाँ, बंकर बना रखे हैं, सायरन बजेंगे तो वो नीचे अंडरग्राउंड चले जाएंगे। ह्यूमनाइज कर दिया उन्होंने पूरी पूरी कहानी को बहुत अच्छी तरह ह्यूमनाइज करा है। बट मेरे को पता है उस शो में क्या लगा, एक चीज उस शो में मुझे ये लगा कि एक तो ना मुझे गॉडजिला की कहानी पता क्या लगती है, इतना कुछ देख चुके हैं हम गॉडजिला पे, right from the first movie.
हम्म hmm.
अब माइनस वन आई है, उस पर बारे में बात करेंगे। माइनस वन देखी तूने भाई? तू माइनस वन देखी हो?
यहाँ लगी नहीं लगी नहीं यहाँ पे देखो नहीं लगी।
हाँ, इंडिया में नहीं लगी, कनाडा में लग, कनाडा में लगी थी जापानीज में इंग्लिश सबटाइटल्स के साथ।
हाँ।
वो फिल्म तू देखियो भाई, उन्होंने वो आधे से भी कम बजट में, मैं क्या तीस या पचास करोड़ में पिक्चर बनी है वो पूरी, and that film is fabulous.
ओके।
ठीक है, जो उन्होंने करा है ना जापानियों ने गॉडजिला के साथ, I mean Godzilla is a Japanese creation and you see finally Japanese making a film out of what they created, क्योंकि अभी तक तो प्राइमरीली uh, कर ही कौन रहा था, हॉलीवुड ही कर रहा था।
हाँ उन्होंने क्रिएट किया हाँ गॉडजिला हाँ। अपने को जो अपने को जो दिख रहे थे हाँ वो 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 हॉलीवुड ही बना रहा था पूरा।
अब तू स्कल आइलैंड या वो देख ले। अच्छा मैं पहले वो बता, जो गॉडजिला जो शो वाला था, मुझे ये लगा कि मॉन्स्टर्स को और इन्होंने ना ओवर ओवर ह्यूमनाइजेशन कर दिया है बहुत सारी चीज़ों का। बीच में लव एंगल है, बाप बेटी का रिलेशनशिप है, स्टेप ब्रदर आ जाता है उसका पूरे पूरे कहानी के अंदर, विच इज़ गुड. ह्यूमनाइजेशन तुमने चीज़ों की दिखाई है, दहशत बहुत बढ़िया दिखाई है कि भाई गॉडजिला आ जाएगा, भाग रहे हो भाग जाओ, सायरन किसके लिए है, right.
हम्म हाँ।
But the whole point I was still missing some action that I wanted to see in it. मेरे को ऐसा लगा उसके अंदर। स्कल आइलैंड में देखना क्या किया उन्होंने, पहली वाली स्कल आइलैंड कितनी जबरदस्त तरीके से आई थी, राइट, गॉडजिला वर्सेस कॉन्ग।
बहुत। हम्म।
तू सेकंड पार्ट के लिए एक्साइटेड है जहां पे पिंक कलर का गॉडजिला बनाया उन्होंने?
मतलब ठीक है आएगा तो देख लूँगा बट ना उसको उसका वो जो एक शॉट देख रहा हूँ कि वो भाग के उसके कंधे पे ऐसा पकड़ के लटक जाता है और अरे लोकल ट्रेन थोड़ी है भाई कि तू
हाँ। <laughs> वो करण
तेरा खुद का वेट है वो झुक जाना चाहिए ऐसे लेकिन नहीं।
करण वर्ध मतलब फिजिक्स की तो मार इन्होंने, लेकिन बहस से ज्यादा तो करण अर्जुन बना दिया इन्होंने उस फिल्म को। गॉडजिला कह रहा है तू आएगा, लड़ाई हो गई मेरी, आ जाए मेरे साथ आ जाए। गॉडजिला और भाग रहे, एजिलिटी देख रहा है तो उनकी बॉडी में अजाइल कितने हैं वो
हाँ हाँ बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा। और जबकि इसी इसी चीज़ की मैंने प्रेस करी थी जब गॉडजिला एक्स कॉन्ग का ट्रेलर वगैरह आया था पिक्चर के टाइम पे भी कि उनका जो वेट है कि वो कितने मैसिव चीज़ें वो फील होता है कि कितने धीरे वो पंच फेंक रहे हैं।
भाई, एथलीट्स हैं वो। हम्म हम्म हम्म
जब वो दोनों बोर्ड पे लड़ रहे होते हैं और वो मीम जो बहुत ज़्यादा पॉपुलर है उनका वो सीन देखना बहुत ऐसे लगेगा कि हाँ भाई वज़न है उनके।
एग्जैक्टली। हाँ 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 हाँ
अब इसमें तो ट्रेलर के एंड में जो दिखाया था कि दोनों एक दूसरे के साइड में भाग रहे हैं ठीक है और इतना एक सेकेंड डाइटिंग चालू कर दी उन्होंने।
हाँ।
आधा हो गया वज़न दोनों का।
हाँ और दोनों ऐसे एक्ट कर रहे हैं जैसे ह्यूमंस हो वो, उनके पास ह्यूमन ब्रेन्स हो।
हम्म। हाँ।
सबसे बड़ी बात है वो है तो जानवर ही ना बहन, एक एटम बम खाता है।
हाँ एक छिपकली एक बंदर।
हाँ एक छिपकली एक बंदर, एक एटम बम खाता है, एक जो घास खाता है <laughs> बनाना खाता है। है तो वह तो वही ना वो। बट you वो समझ नहीं आता क्यों कर रहे हैं ऐसा ये। वही वो पीजी थर्टीन वाली ऑडियंस जहाँ पे इंक्लूड हो जाती है ना ऐसी फ़िल्मों में तो ऐसी फ़िल्मों का जो ओवरऑल होता है ना फील उसकी जाती है, मेरे को ये लगता है।
हम्म।
2014 गोरे, गोरिल्ला कह रहा हूँ Godzilla is probably one of the best Godzillas I seen
Godzilla. Elizabeth Olsen वाली।
हाँ वो वो वाली गॉडजिला उसमें पोर्ट्रेयल गॉडजिला का the way his weight moves वाला सीन याद है?
उसको एक मॉन्स्टर की तरह दिखाया था ना एक प्रॉपर मॉन्स्टर कि इंसानों की फटी पड़ी है ये कौन आ गया भाई अब इससे कैसे डील करे?
प्रॉपर मॉन्स्टर हाँ हाँ ऐसा नहीं है कि वो गॉडजिला आ गया तो हमारा दोस्त आ गया। याद है वो ये वो यूएस यूएसएस वो चल रहा होता है वॉरशिप उसके नीचे से गॉडजिला निकलता है तो इनको दिल में तसल्ली आ जाती है ओहो गॉडजिला आ गया।
हाँ। हाँ आ गया भाई।
अरे बहन <laughs> इतना बड़ा क्रीचर है वो और वो आ गया और तुम तसल्ली हो रही है तुम्हें कि ये हो गया। तो और सबसे पहली वाली गॉडजिला देखी है तूने? 97 या 93 वाली?
नहीं नहीं देखी।
अबे यार वो फ़िल्म देख तू सबसे पहली वाली गॉडजिला। अनिमेश देखियो कौन से ईयर में आई थी वो मेरे ख्याल 93 या 94 में। तू कितने साल का है अभी?
मैं छब्बीस।
हाँ तो तू बहुत छोटा होगा उस टाइम।
मैं नाइन्टी सेवन में पैदा हुआ था मैं।
नाइन्टी थ्री हाँ 97 में तू पैदा हुआ था 97 98 की शायद फ़िल्म है वो मेरे को नहीं पता अनिमेश अभी फैक्ट चेक कर लेगा। बट वो फ़िल्म जो जिस हिसाब से ब्लो अप हुई थी ना मेरे को दो फ़िल्में याद है। द मम्मी देखी है तूने सबसे पहली वाली?
देखी है थोड़ा थोड़ा याद है मेरे को। थोड़ा थोड़ा याद है।
द मम्मी और वो जब सिंगल हाँ जब वो सिंगल स्क्रीन वाली। वो सिंगल स्क्रीन पे जो फ़िल्म है नाइनटीन फिफ्टी फोर वाली नहीं अनिमेश यार वो दूसरी वाली गॉडजिला जो वो थी हॉलीवुड वाली गॉडजिला थी सबसे बड़ी हिट हुई थी।
फिफ्टी फोर वाली तो वो जापानीज ने बनाया था ना।
हाँ हाँ तो द मम्मी और ये वाली फ़िल्म गॉडजिला ये जिस हिसाब से ग्लोबली फटी थी ना दोनों फ़िल्में वो भाई रिकॉर्ड ब्रेकिंग था हर जगह हर जगह वही हुआ था।
हम्म।
और अब तो मुझे लगता है यार अब अब जो गॉडजिला जिस उस पे आ गया है अब जो स्कल आइलैंड का जो नया आया है अच्छा हॉलो अर्थ वाला भी मेरे को कोई इतना बहुत अच्छा कॉन्सेप्ट लगता नहीं टू बी वेरी ऑनेस्ट तेरे को कैसा लगता है?
हम्म। उन्होंने अभी ज़्यादा एक्सप्लेन भी नहीं किया जैसे मुझे लोअर वगैरह बैकग्राउंड कुछ पता नहीं पिक्चर का ही पता है तो उन्होंने उसको कुछ ज़्यादा एक्सप्लोर होपफुली इस पिक्चर के अंदर बताएँगे कि वो क्या चीज़ है कैसे काम करती है इकोसिस्टम वगैरह उसका सब होपफुली बनाएँगे इस पिक्चर में।
हम्म हम्म हाँ हाँ हम्म
बट लग रहा है कि वो जो लास्ट मूवी से सक्सेस जो उनको लग चुका है मुँह को गॉडजिला वर्सेस कॉन्ग का कि दोनों को लड़ा दो पब्लिक पागल हो जाएगी देखने के लिए तो फिर उसी चीज़ को वो लोग फिर से रिसाइकल करके रखेंगे।
हम्म हाँ हाँ हाँ।
That's what है
भाई गदर टू बना देंगे मेरे को तो ऐसा लग रहा है गदर टू बन जाएगी वो। <laughs> भाई मैं तेरे को सही बता रहा हूँ सेंसलेस एक्शन होगा जैसे फास्ट एंड फ्यूरियस का हुआ है। तेरे को फास्ट एंड फ्यूरियस के बारे में क्या लगता है?
आ, मैंने जब चेक किया था तब उसके आए हुए थे छह पार्ट्स जब मैंने देखा हुआ था फास्ट एंड फ्यूरियस तो मेरे को बहुत पसंद आई थी।
हाँ। हाँ।
सेवेंथ मूवी के लिए एकदम एक्साइटेड था मैं फिर जो भी हुआ पॉल वकर का।
हम्म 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 हम्म।
तो सेवेंथ के लिए मैं बहुत एक्साइटेड था। फिर उसके बाद मैंने एट्थ देखी जो मेरे को याद भी नहीं है तब से मैं बोला भाई रहने दो छोड़ो।
हाँ। हाँ। भाई चुतियापा फिफ्थ मूवी फिफ्थ सिक्स्थ भी थोड़ा थोड़ी अच्छी थी।
हाँ।
फिफ्थ तक इन्होंने बाइंड करके रखा जो एथोस थे इस पिक्चर के जो पहली वाली अगर तू देखेगा तो राइट कि भाई स्ट्रीट रेसिंग कल्चर जो थोड़ा सा ब्रैश कल्चर है but they still care about their surroundings and their people story थी उसमें, ठीक है?
हम्म पूरा। हाँ। hmm हम्म।
टोक्यो ड्रिफ्ट भी बहुत बढ़िया फ़िल्म थी।
बहुत सही थी।
लेकिन लेकिन मैं छठी फ़िल्म ऑनवर्ड्स उन्होंने रेस बना दी भाई। सलमान खान बन गया विन डीजल वहाँ का।
छठी फ़िल्म में भी वो है ना रियलाइज़ होने लगा था एंड एंड में जो उनका पूरा एयरपोर्ट वाला फाइट है प्लेन उड़े ही जा रहा है उड़े ही जा रहा है रनवे में और आधा घंटा ये पूरी पिक्चर चल रही है उधर।
कंसिस्टेंट हाँ। अरे भाई वो बुर्ज खलीफा वाला सीन नहीं याद? वो उसे गाड़ी मिलती है और टपा देता है एक बिल्डिंग से दूसरी बिल्डिंग में और जहाँ जाता है और वहीं गिरती है जहाँ जाना होता है इन्हें।
हाँ एक एक हाँ।
हमेशा गाड़ी वहाँ भाई उसने वहाँ से टपा दी। चल मेरे को ये बात समझ आती है कि तूने उस खिड़की को पेनेट्रेट कर दिया तोड़ दिया जो तू तोड़ना चाहता था क्योंकि वो हो सकता था।
हाँ हाँ।
अब गाड़ी जाएगी कहाँ ये तो तेरे को थोड़ी पता है बहन वो गाड़ी दूसरी बिल्डिंग में कहाँ जाएगी? भाई वो गाड़ी वहाँ जाकर <laughs> ना अरे
एस्ट्रोनॉट है सब उधर ही कैलकुलेट कर लिए वो लोग कि ये स्पीड से जाएँगे तो ये ट्रेजेक्टरी होगी हमारी।
भाई रॉकेट इंजन ले आया गाड़ी में लगा दिया। रॉकेट इंजन लगा गाड़ी में।
वो तो हे भगवान।
कहाँ से लाया कहाँ से तू? कहाँ से लाया? अच्छा जो ये टेज का कैरेक्टर है लूडाक्रिस का ये बहन का ड्रग्स बेचता था फ़र्स्ट पार्ट में।
हाँ हाँ।
ठीक है? ये वो वो चिंदी चोर।
वहाँ से वहाँ से फिर वो कंप्यूटर साइंटिस्ट बना ठीक है सारा हैकर वगैरह बना फिर वहाँ से वो रॉकेट साइंटिस्ट बन जाता है भाई ये भगवान।
भाई मेरे को कोई ये समझाओ कि ये बना कैसे? तो भाई कि कंप्यूटर चलाने का मतलब गाड़ी में रॉकेट इंजन लगाना होता है क्या? तेरे को क्वांटम फिजिक्स आती है क्या? छूती है। और सबसे पहले ये रेस कराता था दस दस डॉलर लेके पहली पिक्चर में।
वो हाँ। वो सीन देख कर है ना इलॉन मस्क भी रोया होगा खूब कि गाड़ी में रॉकेट लगा दो स्पेस में
भाई मैं, मैंने सारे पार्ट देखे इस फ़िल्म के। मेरे को अभी तक वो वो पार्ट समझा दे जहाँ पे इसकी ट्रांजिशन दिखाई गई है एक लुखे से कंप्यूटर इंजीनियर में और फिर एक रॉकेट साइंटिस्ट में। <laughs> कहीं भी तेरे को लगता है कि भाई पहले पार्ट में जो बंदा एक एफ्रो लेके चूतड़ों से नीचे पैंट पहन के दलाली करता था स्ट्रीट रेसिंग में, वो वो भाई जेंटलमैन बन गया। उसके बोलने का तरीका ही बदल गया। अब वो एक जेंटलमैन बन गया।
हाँ।
देखा है, वो पैंटी ड्रॉपर बन चुका है। लड़कियाँ उसको पसंद करती हैं because of his intelligence right and and
नहीं वो तो देखो पैसा आ गया तो फिर वो हो जाता है वो समझ में आता है बट तुम स्पेस स्पेस में स्पेस में जा रहे हो भाई।
चल वो भी वो भी समझ आता है। हाँ। गाड़ी ले गए, गाड़ी ले गए स्पेस में और वापस भी ले आए भाई, वापस भी ले आए। चले तो गए, चलो तुम ठीक है, मैं मानता हूँ, एक बारी को वो भी दे दिया मैंने। तुम वापस कैसे आए? <laughs> वहाँ से। यार, इतनी सेंसलेस पिक्चर बन चुकी है ना, और लोग कहते हैं, और पता है छठे पार्ट ऑनवर्ड्स इस फ़िल्म को हिट करवाने वाली कौन जनता है?
बहुत बहुत ज़्यादा।
ये वो जनता है जिन्होंने one to first to fifth part को एज अ कल्ट क्लासिक कभी नहीं देखा।
हम्म।
ये वो जनता है जिसको लगता है कि हाँ भाई शराब पी के चले जाओ, दो पॉपकॉर्न खा लेंगे, बर्गर खा लेंगे और देख लेंगे गाड़ियाँ उड़ती हुई, गाड़ियाँ टूटती हुई।
हाँ। हम्म। मतलब मेरे को लगता है कि वो फिर है ना सेवन एट और नाइन वगैरह जो है बाकी के पार्ट्स उसके फिफ्थ के बाद वाले वो उसको फास्ट एंड फ्यूरियस समझते हैं कि हाँ छः में जो दिख गया सात में जो दिख गया आठ नौ में वो फास्ट एंड फ्यूरियस है।
हम्म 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 हम्म
बल्कि एक्चुअल में जो अपन ने फिफ्थ में देखा कि वो लोग एक ब्राज़ील में जो एक क्रिमिनल है उसको वो लोग कैसे ठगते हैं उसकी तिजोरी उड़ा के लेके जाते हैं।
एग्जैक्टली हाँ हाँ राइट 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 अरे भाई सास बहू वाला सीरियल बन गया, कोई भी मर के वापस आ जाता है।
तो <laughs> अरे वो तो भगवान।
कोई भी मर के वापस आ जाता
एक सेकंड ऐसा कौन सा कैरेक्टर है पहले पार्ट से जो मरा एंड ही स्टिल डेड कौन सा कैरेक्टर
हाँ। थोड़ा डार्क हो जाएगा Paul Walker. Still dead but वो थोड़ा डेड हो जाएगा।
उसको भी लाएँगे भाई।
<laughs> अबे अबे नेक्स्ट पार्ट में आ तो रहा है वो।
तुम
एआई एआई एज एआई आएगा वो।
वही वही उसको भी लेके आ जाएँगे।
मैं तेरे को बता रहा हूँ ये क्या करेगा। देख मैं तेरे को बता रहा हूँ ये क्या करेंगे, कैसे लेके आएँगे। मेरे दिमाग में ना थोड़ा सा इसका, ये अपनी गाड़ी में बैठेगा एआई की बातें चार पाँच, अब एआई लेके कौन आएगा? लूडाक्रिस ठीक है। अब अच्छा वो कंप्यूटर साइंटिस्ट था। <laughs> फिर वो बेटी बना रॉकेट साइंटिस्ट, ठीक है। अब वो अब वो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस इंजीनियर बन जाएगा, देख लियो, <laughs> ठीक है। और वो कहेगा वेयर is my brother. अब वो ब्रदर की माँ चोदी करेंगे, वो स्क्रीन होगी गाड़ी में आगे लगी होगी, टाइट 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 है, वो ब्रदर आ गया वो पूरी पिक्चर में उसके साथ है।
आ गया भाई ये है।
भाई फैमिली का मतलब यही तो होता है, किसी को शांति से मरने भी मत दो, ठीक है, किसी को शांति से मरने मत।
ये भगवान।
भाई पॉल वॉकर का इतना ट्रेजिक एक्सीडेंट हुआ, ठीक है, उसके बाद इन्होंने हर पार्ट में मिल्क किया है, हर पार्ट में पॉल वॉकर को मिल्क किया है।
हम्म।
कौन सा ऐसा पार्ट नहीं, अबे अवार्ड लेने जा रहा है फिर भी तू पॉल वॉकर की बातें कर रहा है।
फिर भी।
अरे बहन तेरा अवार्ड है, उसको जीने दे भाई, उसको कब्र में से उठा के लाएगा क्या तू वापस? कोई रिस्पेक्ट ही नहीं है
उनको पता है ना फ्रेंचाइज का एमवीपी कौन है। तो
यार। अच्छा पॉल वॉकर पर फ्रेंचाइजी का एमवीपी कौन है? और अब वो रहा नहीं तो एमवीपी को लाना तो पड़ेगा ही ना। तो क्या हुआ कि वो है नहीं, मर चुका है, तो लाना तो पड़ेगा ही लोगों ने याद कर लेते हैं।
हाँ। याद कर लेते हैं। रिलीज़ से पहले याद कर लेते हैं।
हाँ हाँ, मतलब ये वो वाला हिसाब हो गया है सुशांत सिंह राजपूत वाला, कि लोग अभी भी जाके कमेंट करते हैं जस्टिस फॉर सुशांत सिंह, ऐसे ही विन डीजल ने लगा रखा है ब्रिंग बैक पॉल वॉकर।
हम्म। हम्म।
मेरे को तो ये लगता है ये खत्म ही नहीं होती चीज। लेकिन तेरा सही क्वेश्चन था, पॉल वॉकर के अलावा कौन है जो मरा है वापस नहीं आया? हान वापस आ गया।
हाँ। भाई हान का तो इतना ये था लोग बोल रहे जस्टिस कहाँ गया उसका? उसके लिए उसने मारा था ठीक है क्या एक्टर था वो जेसन।
<laughs> हाँ।
क्या नाम उसका नाम याद नहीं है।
जे, जेसन स्टैथम, जेसन स्टैथम, हाँ हाँ
हाँ उसने मारा था तू पहले उससे जाके गले मिल रहा है मिट्टी पा रहा है। फिर फिर लोगों ने जब क्वेश्चन किया कि वो मर गया उसका जस्टिस कहाँ है तो उसको भी लेके आ गए।
हाँ।
जब मरा ही नहीं तो जस्टिस कहाँ से चाहिए तुमको?
<laughs> अरे टोक्यो ड्रिफ्ट में अच्छा खासा मर तो गया था वो, दिखा दिया तुमने क्रैश।
हाँ हाँ।
और भाई ये क्या मतलब होता है, मतलब तुमने मार दिया उसको, वो मरता हुआ भी दिखाया है उसमें टोक्यो ड्रिफ्ट में, ठीक है, और फिर पता लगा वो मरा ही नहीं, वो लास्ट में वो अच्छा <laughs> वो जेसन स्टैथम उसको टक्कर मार के आया, उसने देखा नहीं वो मरा है, वो उसको ना हीरो की तरह मार के गाड़ी पलट के वहाँ से निकल गया।
हाँ हाँ। हाँ।
और फिर किसी को सालों तक नहीं पता लगा वो ज़िंदा है, ठीक है? अभी तो उसके खून का प्यासा था। मतलब क्या कहानी बन रही है भाई उस पिक्चर की।
वो वो जब आया ना ठीक है वो कौन से पार्ट वो शायद एट्थ में ज़िंदा हुआ था वापस। तब मैंने सोचा कि अब एक बच्ची है सिर्फ़ गैल गडोट उसको मत लेके आ जाना तुम क्योंकि वो क्लियरली चलती हुई प्लेन से वो तो गिर जाती है रनवे के ऊपर।
हाँ। हाँ हाँ। हाँ। हाँ।
You can not survive that ninth के एंड में उसको भी ला दिया भाई।
यार भाई मतलब हर कोई मर के वापस आ रहा है, कोई मरता नहीं। ऑब्सीन होते जा रहे हैं। फिजिक्स की तो इन्होंने, फिजिक्स का तो इन्होंने ज़िक्र करना, मेरे को लगता है स्क्रिप्टिंग सेशन में फिजिक्स का ज़िक्र करना इन्होंने पाँचवें पार्ट ऑनवर्ड्स खत्म कर दिया।
खत्म खत्म।
इन्होंने कहा दैट फिजिक्स, तुम्हें जो करना है गाड़ी के साथ वो करो। अब ये छह टायर लगा देंगे, चार टायर वाली गाड़ी में देख लियो तुम। और <laughs> भाई मेरे को समझ नहीं आता। अब मेरे को ये देखना है कि नेक्स्ट पार्ट में सिंस एआई आ चुका है, इलेक्ट्रॉनिक गाड़ियां आ चुकी हैं, ठीक है, सारी की सारी, मुझे ये देखना है अब ये उनके साथ क्या करते हैं। बस मैं <laughs> इसलिए सिर्फ चुतियापा क्या है भाई, it's blow it blows my mind to be very honest. और रिसेंट तूने कौन सी बढ़िया पिक्चर देखी?
बढ़िया।
हाँ, जो अच्छी लगी तेरे को हॉलीवुड में या फिर इंटरनेशनल सिनेमा?
आ, ओके। हाँ अभी तो एकदम हाल ही में जो ड्यून गई ड्यून टू मेरे को बहुत कमाल की लगी।
मैंने नहीं देखी, कैसी है?
अरे बहुत कमाल की पिक्चर ज़बरदस्त।
हम्म यार लेकिन ड्यून टू का उतना हाइप नहीं बना जितना ड्यून वन का बना था। Dune one was Dune one was a huge film backed by a lot of hype.
अच्छा। okay.
Dune वन में तो हाइप बहुत थी यार, ड्यून टू का मुझे लगा आई गई चली गई।
हाँ।
A lot of people didn't care about the second part.
पता है मतलब मैं मैं जितना मैं जान रहा था मैं तो खुद से बहुत एक्साइटेड था।
Hmm hmm
बाकी मैं इससे ज़्यादा सर्च वगैरह नहीं कर रहा था कि क्या चल रहा है ट्रेलर आ गया क्या कौन की क्या बात कर रहा है कौन का इंटरव्यू दे रहा है मैं उतना नहीं किया बट मैं पर्सनली काफ़ी एक्साइटेड था।
hmm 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 but meme culture में भी ड्यून ज्यादा नहीं चली
मे भी शायद वो ना मे भी शायद वो रिलीज़ टाइम का हो गया होगा जैसे ड्यून वन मेरे ख्याल से आई थी ईयर एंड में आई हुई थी क्रिसमस के आसपास।
मे बी। कितने साल पहले आई थी?
नवंबर में।
दो साल पहले?
हाँ दो साल हो गए रहेंगे उसको।
दो साल हुए होंगे, है ना?
ट्वेंटी वन ट्वेंटी वन हाँ।
हम्म मैं ना एक्साइटेड हूँ देखने के लिए Planet of the Apes the Kingdom, जो नया नया वाली आ रही है।
ओके हाँ।
मेरे को लगता है प्लैनेट ऑफ द एप्स की जो ट्रिलॉजी है ना, जित तीन पिक्चरें बनी है ना शायद उसकी, की दो बनी है अभी तक,
हम्म। ये ट्रिलॉजी जो अभी खत्म हुई उसमें तीन थे।
उसमें तीन थे ना। अब जो चौथा पार्ट आ रहा है ना उसका, जो आ रहा है the Kingdom of the Planet of Apes शायद नाम है उसका।
हाँ। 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 हाँ चौथा है हाँ चौथा है वो।
भाई मेरे को लगता है इस इन इन पिक्चरों में वीएफएक्स से लेके बैकग्राउंड म्यूजिक से लेके the story, the screenplay is fabulous, जबरदस्त है।
hmm हम्म।
तूने सारी देखी?
वो देख के फील आता है। मैंने उसका मैंने उसका पहला वाला देखा था जो पिछली ट्रिलॉजी खत्म हुई थी और उसका सेकंड मैंने थोड़ा बहुत देखा हुआ है। मतलब ऐसे ग्लिम्स ही देखे हुए थे टीवी पे जो भी आ रहे थे बट पूरी पिक्चर नहीं देखी।
अच्छा। हम्म हम्म लेकिन मेरे को बहुत सही लगा कि पहला पहला पार्ट से ना तो हुक हो जाएगा, उसका दूसरे पार्ट में क्या होगा राइट जिस हिसाब से कहानी लिखी हुई है, जिस हिसाब से ह्यूमन मतलब ह्यूमंस का जो आर्क दिखाया है उसके अंदर, और अब जो इस पार्ट में होगा कि ये दिखाया जाएगा कि भैया ह्यूमंस को स्लेव बना लिया है, जहाँ तक ट्रेलर में ये दिखता है, मुझे लगता है ये बहुत बढ़िया हो सकता है।
हम्म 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 हम्म
काफ़ी काफ़ी अच्छा होगा इसको देखने में।
हम्म।
और कौन सी रिसेंट ऐसी फ़िल्म है इसके लिए तो एक्साइटेड है हॉलीवुड की?
एक्साइटमेंट ओके कौन सी आने वाली है इस साल? मैं एक लिस्ट चेक कर लूँ क्या?
हाँ देख, इस साल
इस साल और कौन सी होता है? इस साल डेडपुल टू है डेडपुल थ्री है।
डेड डेडपूल वो तो बहुत बड़ी होने वाली है। It's it's going to be as big as Barbie and Oppenheimer
हाँ। उसके बाद ये रायन गॉसलिंग का एक जो फॉल गाय का आया हुआ था ट्रेलर
आ हाँ मेरे को नहीं लगता वो ज़्यादा कुछ इंडिया में शोर मचाएगी।
मैं मैं मेरे को सिर्फ नहीं मचाएगी बट मैं फिर भी देखने के लिए एक्साइटेड हूँ क्योंकि जो केमिस्ट्री थी दोनों की और जो एक्शन वगैरह दिखाया था उसका।
हम्म हम्म। Ryan Gosling as a action hero तेरे को कभी सूटेबल लगा है?
रायन गॉसलिंग के एक्शन हीरो मैंने उसकी देखी कौन सी है? मैंने ट्वेंटी फोर्टी नाइन देखी हुई है जिसको भी मतलब एकदम एक्शन एक्शन मूवी नहीं बोलेंगे हम।
हाँ। राइट राइट हार्डकोर एक्शन मूवी कोई नहीं है उसकी।
हाँ तो हाँ मैंने नहीं देखी है।
मेरे को लगता है एक एक्टर जो बहुत ज़्यादा अंडररेटेड है वो जेक जिलन हॉल
हाँ वो सही था।
भाई जेक जिलन हॉल ने अभी जितनी भी नाइट क्रॉलर थी उसकी वो भी बहुत सही फ़िल्म थी। नाइट क्रॉलर बहुत अच्छी थी। आ, और अब जो अबे वो भी तो आ रही है एक क्या नाम है उसका जिसमें वो है कॉनर मैग्रेगर है।
हाँ।
अनिमेश कौन सी देखिए कॉनर मैग्रेगर और उसकी फ़िल्म आ रही है रोड हाउस है शायद। The film the film name is Road House. भाई क्या फ़िल्म होने वाली है वो?
ओके ओके।
वो वो ना वैसी होगी तूने वो देखी है पेन एंड गेन?
नहीं।
पेन एंड गेन देखिए रॉक की और उसकी मार्क वॉलबर्ग की।
ओके।
वो जिम डूड्स पे है सारी की सारी जिम कल्चर पे है वो सारा। कैसे जिम में जाते हैं ये है वो कैसे वो ड्रग डीलिंग में पड़ जाते हैं कोई वो नहीं होता। हाँ रोड हाउस है फ़िल्म का नाम। और उसमें कॉनर मैग्रेगर कॉनर मैग्रेगर ही प्ले कर रहा। He is playing his own part
okay सही है।
it's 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 going to be a very fun watch मुझे लगता है।
जैस जैसे लाइगर में माइक टाइसन ने माइक टाइसन प्ले किया था।
<laughs> यार लाइगर यार ये लाइगर जैसी पिक्चरें बनाते कैसे? दैट्स Ganapath Liger how do you how do these scripts actually flow out कहाँ जाती हैं ये स्क्रिप्ट
पता नहीं यार। इसके लिए ना एक्चुअली डायरेक्टर को ना बहुत बढ़िया सेल्समैन होना चाहिए। जो प्रोड्यूसर को अपना विजन है नहीं फ़र्क नहीं पड़ता लेकिन बेच के दिखाए।
हाँ। हम्म हाँ।
ऐसी पिक्चर बना के दे दूँगा मैं। और जब बनती है तो उसका दस टका भी नहीं होता है।
<laughs> लेकिन एक तो सेल्समैन होना चाहिए या तो फिर प्रोड्यूसर को प्रोड्यूसर खुद डॉक्टर इसके डायरेक्टर के पास आएगा और बोलेगा मुझे मनी लॉन्डर करनी है तूने जो बनाना वह बना ले ठीक है? मेरे पास सौ करोड़ रुपया पड़ा है मुझे इसको साफ करना है तू उसको जो बनाना है बना है इसका। भाई लाइगर क्या फ़िल्म थी यार क्या फ़िल्म थी याद है?
यार बहुत बहुत घटिया थी भाई बहुत घटिया मतलब छी भाई।
It was a terrible film भाई पता नहीं कैसे बना लेते हैं ये। अबे लेजेंड सरवानन का दूसरा पार्ट आ रहा है भाई लेजेंड सरवानन पार्ट टू आ रही है।
ये भाई वो तो बनेगी।
<laughs> यार वो कैसे बूब्स में से गांधी जी बना देता याद है उस वाले पिक्चर भाई मुझे समझ नहीं आता वो कैसे ये लोग फ़िल्में बनाते हैं यार। अच्छा साउथ सिनेमा कैसे को कैसे देखता है तो south cinema how do you look at it
I think कुछ सालों पहले तक मैं भी वो इग्नोरेंट निग्लिजिबल जो इंसान होता है कि हाँ भाई टीवी पे डब मूवी आ गई जिसमें वो एक ऐसा मुक्का मारा है तो दस लोग उड़ते हैं। तो मैं भी पहले वही था बट अब मैंने थोड़ा थोड़ा देखना चालू किया उनका।
hmm
और कुछ कुछ मूवीज़ तो इतनी कमाल है भाई उनकी ज़बरदस्त।
hmm Malayalam cinema Malayalam cinema मेरे को लगता है तूने रिसेंटली मलयालम सिनेमा ब्रह्मयुगम देखी है?
हाँ। नहीं मेरे इधर लगी नहीं।
अब ब्रह्मयुगम देखियो।
सोलह को आ रही है। हाँ।
डाउनलोड करके देख लियो।
हम्म।
ब्रह्म ब्रह्मयुगम देखियो तू फ़िल्म। भाई जो साइकोलॉजिकल हॉरर है। अच्छा मलयालम सिनेमा मेरे को जैमी जब पॉडकास्ट पे आया था अनमोल आ, उसने मुझे एक बार मलयालम सिनेमा रेकमेंड किया था फिर मुझे सूरज ने जब लास्ट वो पॉडकास्ट पे आया था सूरज ने मुझे रेकमेंड की थी कि मलयालम देखो।
हाँ। हम्म। हम्म।
तो भाई मैंने मलयालम देखी दो तीन पिक्चर फ़िल्में देखी I was hooked to Malayalam cinema. और मलयालम सिनेमा और तेलुगु सिनेमा और तमिल सिनेमा में बहुत डिफरेंस है भाई।
बहुत डिफरेंस है यप यप बहुत डिफरेंस है।
ब्रह्मयुगम और भूतकालम भूतकालम सेम ही डायरेक्टर ने बनाई है। राहुल श्रीनिवासन या शिव शिव सदन नाम है शायद उसका।
ओके।
हम उसको भी पॉडकास्ट पे लाने की कोशिश कर रहे हैं। भाई वो दोनों फ़िल्में साइकोलॉजिकल हॉरर्स हैं यार। भूतकालम में जिस हिसाब से उन्होंने डिप्रेशन को दिखाया है, जिस हिसाब से उसने एक अकेली माँ के टर्मोइल को दिखाया है, एक लड़का जिसके पास फादर फिगर नहीं है उसको दिखाया है, और वो कैसे अल्कोहलिज्म से डील कर रहा है, सोसाइटी के प्रेशर से डील कर रहा है, और फिर बीच में भूत और सुपर नेचुरल एंगल जा जाता है।
हम्म।
भाई कोई जंप स्केयर नहीं है पिक्चर में, बट फ़िल्म के अंदर जो टेंस उन्होंने सिचुएशन क्रिएट करी है ना, फैंटास्टिक फैंटास्टिक।
ओके। हम्म हम्म हम्म।
और तीन या चार पिक्चर ही बनाई है राहुल ने, जो डायरेक्टर है इस फ़िल्म का। और ब्रह्मयुगम तो ब्लैक एंड व्हाइट में है, तो वो फ़िल्म देखियो। तुम्बाड़ देखिए,
हाँ तुम्बाड़ देखिए।
तुम्बाड़ तुम्बाड़ बहुत बढ़िया हॉरर फ़िल्म है। वन रिसेंट ईयर्स में one of the best horror film that you would see.
Tumbbad तो वो बिलीव नहीं होता भाई कि बनी picture.
हाँ it's it's a Bollywood film. वो दादी वाला सीन याद है उसमें?
अरे अ, मैं बहुत फट्टू मैं मैं ज़्यादा हॉरर मूवी देखता नहीं हूँ बट बिल्कुल नहीं भाई मेरी कान फट मेरी फटती है भाई।
भाई गांड फट गई थी। अच्छा तू ज़्यादा हॉरर देखता नहीं है? मैं मैं तो भाई बहुत शौकीन हूँ हॉरर का। मैं मैं तो मैं तो ढूंढता हूँ जाके हॉरर। एक वो है शडर करके सब्सक्रिप्शन आता है उसका, शडर ओटीटी है, वो खाली होता ही उसके लिए है।
ओके। ओके अच्छा हॉरर फिल्म्स का ओटीटी हो।
हॉरर फ़िल्म शडर नाम है उसका। वहाँ पे हॉरर ही फ़िल्म ही होती है। हाँ हॉरर फिल्म का ओटीटी है।
ओके ओके।
बहुत बहुत बढ़िया बढ़िया फ़िल्म है वहाँ पे। और एक है शॉर्ट हॉरर फिल्म्स का चैनल है ऑल्टर करके यूट्यूब पर। भाई उसकी फ़िल्में तो देख लेगा ना, शॉर्ट होती है एज द नेम सजेस्ट, सात से तेईस मिनट के बीच की फ़िल्में होती है, तेरी फाड़ देगी तू रात को नहीं सो पाएगा भाई।
हम्म हम्म मैं नहीं देख रहा भाई। मैं नहीं देख रहा हॉरर।
<laughs> तू पर्सनली कौन सी फ़िल्में पसंद करता है? सुपर हीरो ज़्यादा?
नहीं आई थिंक एक मूवी के अंदर एक अलग स्टाइल हो ना तो वो मेरे को देखना बहुत पसंद आता है।
हम्म।
मैंने अभी मैं पिछले हफ़्ते में देखा है मैंने दो तीन बट मैं नाम नहीं बता सकता अभी।
<laughs> नाम नहीं बता सकता क्यों?
ये कब कब जाएगी पॉडकास्ट ये?
ये जाएगा सैटरडे फ्राइडे या सैटरडे को।
आ, नहीं बता सकता।
अच्छा वो है वो वो मतलब ऐसा कुछ है क्या कि अच्छा तूने उसका रिव्यू किया है क्या?
आ, नहीं जैसे नेटफ्लिक्स इंडिया के लिए वीडियोस वगैरह मैं बनाता हूँ ना तो उनका जैसे रिकमेंडेशन वगैरह तो उसका लिस्ट में मैं देखा मैंने।
ओह राइट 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 हम्म हाँ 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 हाँ।
दो तीन मलयालम मूवी देखी एक आधा तमिल मूवी भी है इतना मज़ा आ गया भाई देखकर मैं।
हम्म हम्म अच्छा राइट हाँ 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 हाँ।
तब पागल ऐसे हंस रहा था। बहुत सही थी वो।
अच्छा म- एक मंजुमल बॉयज करके आई है फ़िल्म।
आ, नहीं मेरी तो लगी नहीं वो। मैं सुन रहा हूँ उसके बारे में बहुत कुछ बट
मैंने भी नहीं हाँ मैं मेरे यहाँ भी मैंने इनफैक्ट शोज चेक नहीं करे आज अभी सिंस हम बात कर रहे हैं मैं चेक करूँगा उसके बारे में बट सर्वाइवल थ्रिलर काफ़ी सही बता रहे हैं उसको।
हम्म।
काफ़ी बढ़िया अगेन अ मलयालम फ़िल्म।
I think वो कल तक हाईएस्ट ग्रॉसिंग मलयालम मूवी भी बन जाएगी ऑल टाइम
शा, शायद शायद काफ़ी चल रही है वो।
twenty eight ट्वेंटी एटीन को बीट करके।
लेकिन ना एक चीज़ मुझे लगता है मलयालम सिनेमा का अच्छा वो भी तो पोनियन सेल्वन भी तो मलयालम थी ना मणिरत्नम की?
हम्म। नहीं वो तमिल मूवी थी।
Was it a Malayalam?
नहीं त, तमिल मूवी थी हाँ।
That was Tamil film. अच्छा तो म, मलयालम सिनेमा ना मैंने एक चीज़ देखी है हिंदी में तेरे को फ़िल्में मिलेंगी नहीं इनकी डब्ड।
हम्म हम्म।
अब करने लगे हैं ये।
यप।
मतलब इतना ज़बरदस्त एक्सक्लूजन है हिंदी लैंग्वेज का मलयालम सिनेमा में कि भाई वो सोचते ही नहीं है। तमिल तेलुगु कन्नड़ा में एक बारी को फिर डब कर देंगे वो, लेकिन हिंदी में दिखता ही नहीं मुझे।
हाँ। अब जैसे ब्रह्म युगम का जितना हाइप बना हुआ था यहाँ पे यूजुअली आप रिलीज़ के बाद जो है जैसे कांतारा ने किया हुआ था कि बाद में आप डब करा के कर दो।
अच्छा हिंद हम्म, हाँ हाँ। हम्म
उनको क्या पता भाई एम्बिशंस ही नहीं है शायद या कॉन्टैक्ट्स नहीं होंगे मे बी ऐसा कुछ तो होगा।
हाँ। <laughs>
बट करना चाहिए ना जब लोग इतने देख रहे हैं आजकल डिमांड में सब कुछ तो।
करते ही नहीं। और उन्हें और, और पता है उनको पता है कि नॉर्थ की ऑडियंस आजकल सकर हो चुकी है for south cinema.
hmm हाँ।
Even after knowing this fact they are still not dubbing their films in Hindi, which is very weird. तेरे को लगता नहीं है क्यों है ये एक्सक्लूजन?
हम्म।
और बोला जाता है कि नॉर्थ वालों की भैया तुम साउथ वालों का मजाक उड़ाते हो, बट ये हो क्या रहा है यहाँ? यहाँ तो वाइस वर्सा चल रहा है ना।
नहीं कुछ लोग मतलब है एक अच्छी खासी ऑडियंस है जिसके माइंड में वो एक इमेज बनी हुई है तो ठीक है वो बट बट उनको करना चाहिए यार क्योंकि पैसा पैसा नहीं चाहिए क्या आपको?
हाँ हाँ। हम्म।
आप लो आप आप और ग्रैंड मूवीज़ बनाओ।
हाँ। हम्म। हाँ और तुम्हारी ऑडियंस कितनी वाइड हो जाएगी यार।
हम्म।
ब्रह्मयुगम को नॉर्थ बेल्ट में भी बहुत ज्यादा, मंजुमल बॉयज का भी अब नाम चला है तो लोग देख रहे हैं।
हम्म। हम्म।
ऐसा नहीं है कि people are not checking it out.
Hmm.
Hindi speaking जनता बहुत रिसेप्टिव है। अच्छा मैंने एक चीज नोटिस करी है।
हाँ।
हाँ बोलो बोलो बोलो।
मूवीज़ के साथ साथ मतलब तुम्हारा वहाँ का जो लोकल कल्चर है वो भी लोगों तक पहुंचेगा।
हम्म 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 हम्म
लोग अवेयर होंगे उस चीज़ के बारे में। बाहर जाने से अच्छा फिर तुम्हारे यहाँ घूमने के लिए आएँगे तो काफ़ी काफ़ी उसका बड़ा इफ़ेक्ट पड़ता है बट
हम्म।
I don't know अच्छा अभी इंडियन सिनेमा की हिस्ट्री में एक ऐसा टाइम चल रहा है जहां पे जो glass glass let's say glass border था ना नॉर्थ और साउथ सिनेमा के बीच में, वो अब टूट रहा है।
मे बी उनके कुछ रीजंस होंगे। यप हम्म
कैसे? रजनीकांत साहब ने भी बहुत ट्राई किया था बॉलीवुड में एंटर करने का। अगर तू सेवेंटीज में जाके देखेगा ना पिक्चरें, जब अमिताभ बच्चन जी के साथ ये पिक्चरों में आए थे, ठीक है, हमेशा उनको एक सेकंड हीरो की तरह क्रिएट ट्रीट करा जाता था।
हम्म हम्म
और काफी हिंदी फिल्में आई हैं रजनीकांत साहब की बड़े हीरोज के साथ, अमिताभ बच्चन के साथ आई हैं, शायद विनोद खन्ना के साथ भी कहीं ना कहीं आई हैं, maybe I don't know, तो I I might be wrong here. लेकिन बॉलीवुड में उन्होंने फिल्में करी हैं लेकिन वो चले नहीं थे, and he went back to the south cinema, right. आजकल क्या है, आज अल्लू अर्जुन आ रहे हैं, रामचरण आ रहे हैं, जूनियर एनटीआर आ रहा है, and they are making seamless entry into Bollywood, right. In fact demand है कि यहां से कोई कोलैबोरेशन लाओ, हमें देखना है। सो मलयालम सिनेमा का, I think Malayalam cinema में जितने भी मूवी मेकर्स हैं ना और आर्टिस्ट हैं, they are fabulous, they are very talented, they know what they are writing, they know what they are making, but why this hostility against the Hindi speaking belt?
hmm
मेरे को ये समझ नहीं आता।
पता नहीं I don't know हो हो गए उनके कुछ रीजंस होंगे।
Hmm, इज दिस सुपीरियॉरिटी कॉम्प्लेक्स? तेरे को क्या लगता है ये सुपीरियॉरिटी कॉम्प्लेक्स है?
हो सकता है कुछ लोगों का I believe जैसे मैंने बोला ना कि शायद मनी प्रॉब्लम कॉन्टैक्ट की प्रॉब्लम कि इतने बड़े एरिया में थिएटर डिस्ट्रीब्यूशन मिलना भी तो इशू हो जाता है ना।
हम्म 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 हम्म
वो हो गया फिर कुछ लोगों का होगा कि नहीं हमारा हम अप, अब तक ही रखेंगे बहुत सारे रीजंस हो सकते हैं।
हम्म मेक सेंस। अब कोई वेब सीरीज देखी तूने आजकल अच्छी जो देख रहा हो तू?
वेब सीरीज मैंने कौन सी देखी? मेरे को याद नहीं रहता है मेरे को देखना पड़ेगा मेरे को लिस्ट निकालना पड़ेगा।
जो ब, ब, यार पता है मेरे को ना कोई भी अच्छी, तूने वो देखी है आउटर रेंज?
नहीं।
आउटर रेंज देखी हो, उसको ना एक ब्लैक होल मिलता है अपने फार्म पे।
हम्म।
It's a fantastic show, पर लेकिन उसका सेकंड सीजन कैंसिल कर दिया, जैसे माइंड हंटर का कैंसिल कर दिया था थर्ड थर्ड सीजन।
नहीं भाई वो पता उनका एक अपना अलग एआई है ठीक है नेटफ्लिक्स और जो भी ओटीटी है <laughs> वो पता नहीं कौन से नशे मार के कैलकुलेट करता है।
हाँ हाँ
कैंसिल तो कैंसिल क्या ही।
भाई मतलब रिसेंट पास्ट में कोई ऐसी फिल्म या वेब सीरीज बता जिस you were like कि हाँ भाई I was blown away. मेरे लिए वो डार्क थी।
डार्क हाँ डार्क बहुत कमाल की थी जब डार्क बहुत सही थी।
डार्क से अच्छी वेब सीरीज मैंने अभी तक नहीं देखी। हाँ डार्क के मुकाबले की मैंने कुछ भी अभी तक ऐसा नहीं देखा। इन इनफैक्ट इंडियन स्पेस में ना अगर साईफाई की बात करी जाए तो जे एल फिफ्टी याद है तेरे को, अभय देओल वाली?
हाँ जहाँ वो देखी है मैंने।
वो मुझे बहुत बढ़िया लगी थी।
हम्म
एटलीस्ट वो जो अटेम्प्ट था ना वो बहुत बढ़िया अटेम्प्ट था to crack that sci-fi genre. और क्या क्या देख इंडियन इंडियन स्केप में साईफाई कौन सी है?
हम्म।
साईफाई कौन सी है फिल्म?
साइंस फिक्शन और वेब सीरीज़ में?
नहीं है, कोई भी नहीं है ना, कोई भी नहीं है, There's nothing.
नहीं। जे एल फिफ्टी वो एक ही है वो ध्यान में।
और पता है जेएल फिफ्टी के साथ क्या हुआ था?
मे बी
मेरे को याद है ये पैंडेमिक के टाइम आई थी ना 2020-21 के बीच में आई थी सोनी लिव पर।
हाँ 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 हाँ।
Sony Liv is another case study by the way Sony Liv is another case study
वो सस्ते नशे भाई उनके इतने अच्छे अच्छे शोज़ हैं और वो मार्केटिंग के नाम पे उनका भाई मतलब ऐसे दिल रोता है ठीक है।
हाँ एग्जैक्टली हाँ।
वो नया सीज़न लाते हैं पसंद आता है रॉकेट बॉयज़ का ठीक है और मार्केटिंग कुछ नहीं।
हाँ हाँ हाँ। कुछ नहीं।
कुछ नहीं भाई मैं बोलता हूँ क्या कर रहे हो तुम लोग?
और पता है जब सोनी लिव आया था ना इनके इतना बढ़िया रोस्टर था शोज़ का और आज भी है अच्छे शोज़ आज भी हैं वहाँ लेकिन किसी को पता ही नहीं है भाई।
हम्म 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 नहीं पता है।
बस वो चल रहा है कि वो एक दुकान है वो खुली हुई है वहाँ अगर कोई निकलता है तो कोई देख लेता है कोई अच्छा लगा हो तो भाई खरीद लेंगे।
हाँ।
कोई ढूंढ के नहीं जा रहा जैसे नेटफ्लिक्स पे तो लोग ढूंढ के जा रहे हैं ढूँढने जाते हैं क्या है नेटफ्लिक्स पे।
हम्म हम्म hmm हाँ।
Netflix has become a habit right और Amazon Prime is a close second which is the third one probably Hotstar maybe Hindi speaking gen उसके लिए बेल्ट के लिए हॉटस्टार होगा।
हाँ और फैमिली ऑडियंस के लिए।
और फैमिली ऑडियंस के लिए लेकिन भाई और और फैमिली ऑडियंस को बहुत बढ़िया कैप्चर कर सकता था Sony with the legacy of the TV with the TV legacy that is that it has right now कि भाई सोनी के शो स्पोर्ट्स हो गया।
हम्म hmm हाँ। hmm TV हो गया स्पोर्ट्स हो गया न्यूज़ वगैरह हो गए हाँ।
और सोनी लिव के एक से जे एल फिफ्टी का क्या था वो एक शो था।
हम्म।
और इनके पास कुछ बजट कंस्ट्रेंट्स थे to release it something like that तो उन्होंने एज अ फ़िल्म रिलीज़ करी थी फिर इसको। नहीं सॉरी वो वो शो शो रिलीज़ हुआ था।
फ़िल्म तो, हाँ शो रिलीज़ हुआ था एपिसोड में हाँ।
वो फ़िल्म थी एज अ शो रिलीज़ हुआ था। हाँ वो उल्टा था। तूने वो देखी है सोनी लिव पे वो आई थी वेलकम होम
हाँ। वेलकम होम एक सेकंड रुको।
भाई वो
वो एक रिमोट एरिया में हाँ हाँ देखा हुआ है मैंने देखा
जो सेंसस करने जाती है घर में। हाँ भाई वो पिक्चर भाई मैं सही बता रहा हूँ उस फ़िल्म का तो भाई एक थिएट्रिकल रिलीज़ होना चाहिए भाई। उस पिक्चर को जितना मिलना चाहिए था ना रिकग्निशन उतना नहीं मिला। मेरे को ये लगता है।
वो तो वो सोनी लीव को लेके वो कंप्लेन है ही हमेशा का। क्या कर रहे हो भाई?
हमेशा।
कुछ वो उनका है ना एक गलती से scam 1992 word of mouth से पॉपुलर हो गया।
आ बस। उसका दूसरा पार्ट भी उसका दूसरा पार्ट हो गया?
ठीक है?
किसी ने नहीं देखा?
उसको उन्होंने ऐसा थूक लगा के कर दिया भाई आधा आधा करके।
<laughs> अबे अपने पे ही थूक लगा ली ना अपनी गांड मरा ली उन्होंने।
हाँ।
वहाँ पे भाई अगर पूरा आजकल कौन देखता है भाई दो पार्ट में एक शो को?
नहीं नहीं।
कोई नहीं देखता। मैं तेरे को बता रहा हूँ या तो तुमने मिर्जापुर जैसा कुछ बना दिया हो कि भाई लोग मरे जा रहे हैं देखने के लिए।
हाँ हाँ हाँ
भाई इतना भी लेवल का नहीं था। अच्छा 1992 हिट हो गया 2003 लाए 2003 बुरा शो नहीं है शो बहुत बढ़िया है तेलगी स्कैम।
हाँ। हम्म हम्म।
पर भाई किसके पास है कि भाई हाँ सोनी लिव पे हम दो महीने के बाद या फिर एक महीने के बाद इसका सेकंड पार्ट देखेंगे। नोबडी गेव टू यार। मैंने उसका पहले पहला पार्ट रिव्यू किया था और मैंने यही बोला था कि ये ये इनके इनका पता क्या था मार्केटिंग?
बिल्कुल नहीं।
मैं तेरे को बताता हूँ। जो सब्सक्रिप्शन था ना किसी ने कमेंट किया था जो सोनी लिव की टीम में ही था तो उसने मुझे उसने ना मेरे को याद नहीं है मैं तेरे को बता रहा हूँ थोड़ा सा रफली याद है कि उसने ये कहा था कि इनका एक कोई इन्होंने कोई दिमाग लड़ाया मार्केटिंग में कि भाई जो लोग अभी देख रहे हैं ना वो अपना सब्सक्रिप्शन रिन्यू कराएँगे तब तक।
हाँ। हम्म। हम्म।
या फिर नए लोग वर्ड ऑफ़ माउथ से और सब्सक्रिप्शन लेंगे कि सेकंड पार्ट आ रहा है और वो सेकंड पार्ट के चक्कर में सब्सक्रिप्शन लेंगे और वो फ़र्स्ट भी देख लेंगे।
हाँ।
और हुआ कुछ नहीं किसी ने देखा ही नहीं।
मतलब मतलब एक शो के चक्कर में उनको दो महीने का मिल जाएगा ऐसा सोच रहे थे वो।
हाँ ऐसा सोच रहे थे वो। ऐसा क्या हुआ क्या? कुछ भी नहीं हुआ। भाई कौन करता है आजकल ऐसा?
मैं वो मेरे ख्याल से जब आई थी ना उस दिन कोई एक मूवी भी थी इसलिए वो फ़र्स्ट प्रेफरेंस नहीं था मेरा वेब सीरीज़ उस दिन देखने का। तो मैं जैसे पिक्चर देखा मैंने वीडियो बना के डाल दिया जो कुछ भी है।
हाँ हाँ सही कह रहा हाँ।
फिर उसका जब मैं देखना चालू कर रहा हूँ ठीक है आधा एपिसोड हुआ है और उसके बाद मैंने पीजे का कुछ तो ट्वीट देखा था वो गुस्से में लिखा था उसने कि ये क्या है पाँच एपिसोड बाद तुमने स्टोरी रोक दी आगे काम है।
हम्म। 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 हम्म।
बोला अब मैं देखूँगा ही नहीं इसको।
हम्म।
मेरा हाथ नहीं लगा भाई मेरा वो आधा एपिसोड भी रुका हुआ है।
हम्म। <laughs> अब तो तू देख सकता है तो सेकंड पार्ट आ गया उसका।
अब देखेंगे भाई अब।
सेकंड पार्ट आ गया। शो बहुत बढ़िया है यार यही तो यार फूटी किस्मत उन लोगों की जो सोनी लिव के साथ जुड़ गए हैं मेरे को ये लगता है। सोनी लिव के पास इतना ब्रिलियंट कंटेंट है। अनदेखी देखा है तूने? अनदेखी।
नहीं।
अनदेखी देखियो वो है वो। भाई उस, आ, क्या जॉनर में डालेंगे उसको? थ्रिलर थ्रिलर कह सकता है तू उसको।
ओके ओके।
भाई क्या शो था वो? उसका फ़र्स्ट सीज़न इतना बढ़िया उन्होंने बिना मार्केटिंग के वर्ड ऑफ़ माउथ पे चला। ठीक है एक तो जो शोज़ 2020 और लेट 2021 तक भी आए हैं ना कोविड के चलते ना उनको एक अपर हैंड तो मिल ही गया है।
हम्म हम्म हम्म।
21 के बाद जो भीड़ लगी है ना शोज़ की क्योंकि चल ये नहीं कह सकते कि भीड़ लगी हाँ बोल बोल।
नहीं भीड़ लगी है एक्चुअली एक तरीके से क्योंकि आज आ रहे हैं जा रहे हैं कुछ पता ही नहीं चल रहा है।
हम्म। कुछ पता ही नहीं कुछ पता ही नहीं चल रहा।
कुछ प्रमोशन नहीं एक्साइटमेंट नहीं कुछ नहीं। पहले वो एक दो ही थे ठीक है और उसी के बारे में लोग देख कर सिर्फ़ बातें करते अब तो एक सेकेंड ये सुष्मिता सेन की जो आर्या है वो देखता कौन है?
हम्म। हाँ। हाँ हाँ। यार प्राइम वीडियो को देख हाँ। कोई नहीं देखता। तीन सीज़न बना दिए उसके।
वही।
ऑल तो बढ़िया शो था वो। <laughs> पहला पहला सीज़न अच्छा था उसका, ठीक है?
अच्छा।
दूसरे सीज़न के बाद मुझे नहीं पता क्या हुआ, ठीक है? तीसरा सीज़न आ गया।
मैं पिछले क्रिकेट सीज़न में देख रहा हूँ उसके ऐड चल रहे हैं मैं इस सीज़न में देख रहा हूँ उसके मैं बोल रहा हूँ एक सेकंड ये देख कौन रहा है शो?
पता नहीं कौन देख रहा है। और ऐसे बहुत सारे शोज़ हैं, बहुत सारे शोज़ हैं ऐसे। अच्छा अमेज़न मिनी टीवी पे देख ले तू। अमेज़न मिनी टीवी कौन देखता है? मेरे को आज तक कोई बंदा नहीं मिला जो अमेज़न मिनी टीवी देखता होगा।
मैं मैंने तो नहीं देखा आज तक एक भी। खुद से नहीं देखा मैंने लोगों का पता नहीं।
ऐसा तो कभी भी नहीं किया मैंने Amazon best shows on Amazon mini TV ऐसा तो ज़िंदगी में नहीं किया मैंने। लाइक like, मतलब व्हाट्स द मतलब ये इनके पीछे क्या लॉजिक है? You are producing so much content कि अब ओवरफ्लो हो चुका है कंटेंट या तो इनकी स्ट्रैटेजी ये है कि बेंच मोनोपोलाइज कर दो मार्केट को कि बंदे को इतना कंटेंट दे दो कि हर किसी की दुकान चलेगी लेकिन वैसा हो नहीं रहा है।
हम्म। हम्म। हम्म।
एक नेटफ्लिक्स ने अपने पिछले दो से तीन साल में जो रोस्टर को इन्होंने रीब्रांड किया ना भाई मैं कह रहा हूँ नेटफ्लिक्स लोग कहते थे चूतिया कंटेंट आता है अब तू उठा के देख ले भक्षक ठीक है कैट कोहरा शोज़ पिक्चर जो भी कह सकता है तू एक से एक चीज़ आ रही है उस पर guns and Gulaabs right Amazon Prime के पास क्या है?
हम्म। हम्म। हम्म हम्म। हम्म वो वो काफ़ी सही था।
वो पंचायत पे बैठ गए भाई वो मिर्जापुर पे बैठ गए वो आ ही नहीं रहा।
हाँ। और इंटरनेशनल पे भी उनके एक दो ही शोज़ हैं। वो उतना उन्होंने बॉयज़ पकड़ लिया एक।
हाँ रीचर हो गया एक। बॉयज़ और रीचर ये दो हैं उनके पास मेरे को लगता है।
हाँ।
इसके अलावा इंटरनेशनल पे भी कुछ नहीं है। नेटफ्लिक्स के पास इंटरनेशनल में भी बहुत बड़ी बड़ी प्रॉपर्टीज़ हैं।
हाँ उन्होंने इंटरनेशनल पे पैसा बहुत फूका। प्रियंका चोपड़ा की कौन सी आई थी?
हम्म। <laughs> वो क्वांटिको क्वांटिको थी? अरे बहन।
पता नहीं कुछ तो था भाई।
यार प्रियंका चोपड़ा ना हॉलीवुड गई क्यों मुझे समझ नहीं आया। आज तक नहीं समझ आई ये बात मेरे को। मतलब उसका वो शाहरुख के सीन के बाद वो बॉलीवुड निकाला तो हो गया था, तेरे को पता नहीं है वो? She had an affair with Shahrukh no?
मतलब मैं थोड़ा बहुत थोड़ा बहुत है मेरे दिमाग में बट ऐसे एकदम उस पर बात करने जितना नॉलेज नहीं है कि हाँ भाई ये हुआ था वो हुआ था।
हाँ। शी हैड शी हैड मतलब नॉलेज तो मेरे को भी नहीं है, बट ग्रेप वाइन का यही है, सो यही है कि the whole thing is that she had a very strong affair, very intimate affair with Shahrukh, which Gauri got to know about, और फिर she Gauri told Karan that systemically banish करो इसको बॉलीवुड से।
okay Okay. Okay.
So she started getting lesser and lesser projects at the same time वो उसके वहाँ पे थोड़े से कॉन्टैक्ट्स बन गए थे, सो she made वे, वहीं चली गई वो। और अभी जब हम बात कर रहे थे ना कि कोई ब्राउन बंदा हो जो अपने आप कैरी कर ले, तो अनिमेश ने प्रियंका चोपड़ा मेरे को टेक्स्ट किया था यहाँ पे चैट में, लेकिन मैंने कहा नहीं, वो अकेले तो कभी नहीं कैरी कर सकती। कौन देख रहा है क्वांटिको का पहला पहला सीजन तो छोड़ दे, पहले दो एपिसोड के बाद तो शो छोड़ देगा।
अरे वो क्वांटिको वो तो वो तो ठीक है, वो तो स्टार्टिंग में वो बज में कि हाँ भाई पहला आ रहा है।
हाँ पहला आ रहा है,
अभी उसका आया हुआ था ना एक रिचर्ड मैडन के साथ action web series Prime Video पे, अरे एक आई हुई थी, अंधा पैसा फूका है उन्होंने।
मैंने नहीं देखा। हाँ लेकिन नहीं चला है ना, नहीं नहीं चला, किसी ने नहीं देखी।
नहीं चला भाई, बिल्कुल नहीं चला उनका।
मैं
नहीं। सिटाडेल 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 नाम था उसका, सिटाडेल।
यार मतलब सिटाडेल, सिटाडेल, हाँ हाँ हाँ, सिटाडेल की ना पेड प्रमोशन आई थी मेरे पास कि सिटाडेल को प्रमोट कर दो। मैंने कहा तो देखेगा कौन इसे <laughs> प्रमोट कर दे, देखने ही नहीं बैठ पाया मैं उस शो को, कोई कन्विंसिंग ही नहीं लगा मुझे वो शो देखने के लिए। और भाई अभी नेटफ्लिक्स का तू रोस्टर देख ले, नेटफ्लिक्स के रोस्टर में यार भक्षक देखी तूने, भूमि पेडनेकर वाली, it was it is a very fine film. अगर तू वो देखेगा बहुत अच्छी फिल्म बनी हुई है वो। तेरा उसके पास क्या बोलते हैं, तेरा गुल्लक आएगा उसके, गुल्लक गुल्लक उस पे है ना, सोनी लिव पे है शायद, सोनी लिव।
सोनी लिव पे, हाँ। गुल्लक भी,
बस अब सोनी लिव सिर्फ गुल्लक की लाठी पे चल रहा है कि गुल्लक आएगा तो सोनी लिव चलेगा, नहीं तो मुझे नहीं लगता कोई डाउनलोड भी, किसी के पास ऐप है घर पे, टीवी पे किसी के ऐप होगी सोनी लिव की।
गुल्लक भी तो वो उन्होंने टी टीवीएफ से लिया हुआ है ना, टीवीएफ का है वो।
हाँ टीवीएफ प्रोडक्शन है वो, टीवीएफ का प्रोडक्शन है वो, अब टीवीएफ ने उनको बेच दिया। सो वही मेरे को लग रहा है।
हम्म
तो होल पॉइंट is कि there is no marketing, इधर there is too much content, और उनको भी अब ये लगने लगा है कि यार हम क्या ही करेंगे मार्केट करके, मार्केटिंग में इतना कॉस्ट चला जाएगा।
हम्म
Rocket Boys was a fantastic show,
हाँ बट
right? और मेरे ख्याल रॉकेट बॉयज उन्होंने प्रमोट किया भी है, और खाली रॉकेट बॉयज ही प्रमोट किया है, उसके अलावा कौन सा नाम सुना है तूने? सोनी लिव के तीन शोज बताइए मुझे कोई जो अभी रिसेंट पास्ट में आए हो।
स्कैम, रॉकेट बॉयज और गुल्लक।
हाँ और तीनों वर्ड ऑफ माउथ पे हैं, और तीनों वर्ड ऑफ माउथ पे हैं, मार्केटिंग की वजह से नहीं है।
हो गया। हाँ नहीं।
People don't know about those shows with the memes and everything, meme से नहीं है, मीम से नहीं जाने जा रहे हैं वो शोज।
It's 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 very weird मेरे को ऐसा लगता है।
मतलब शुरुआत में फिर भी समझ में आता था कि एक नया मार्केट खुला हुआ है लॉकडाउन और उसके थोड़ा बाद तो आप पैसा फूक रहे हो ताकि लोग अक्वायर कर सको कस्टमर अक्वायर कर सको।
अब हाँ हाँ हाँ।
बट अब उसको हो गया भाई टाइम निकल गया लोगों के पास टाइम नहीं है अभी उतना देखने के लिए फिर भी आप अंधा निकाले जा रहे हो।
राइट हम्म हम्म। और जबकि सोनी लिव पीक आउट कर सकता था 2020 और 2021 में जब लोग घर बैठे थे।
हम्म।
अगर ये तब दबा के मार्केटिंग करते ना शोज की और इन्होंने नाम पकड़ भी लिया था वहां पे 92 के हिट होने के बाद स्कैम 92 के हिट होने के बाद they had a huge market who was waiting फिर गुल्लक आई।
हम्म। hmm.
ऐसा एक शो भी आया था इनका बीच में टब्बर। टब्बर देखा तूने?
नहीं। टब्बर।
टब्बर वो टब टब्बर है वो भी बहुत अच्छा शो है। मर्डर मिस्ट्री है वो। एक फैमिली गलती से मर्डर हो जाता है लड़के का एक जो उनके घर में घुसने की कोशिश करता है और वो उस, उस मर्डर को हाइड करती है एज अ फैमिली कंप्लीटली वो बहुत बढ़िया शो है देखियो।
ओके।
It's it's one of the most one of the most brilliantly written shows in the recent history पिछले पाँच सात साल मुझे ये लगता है टब्बर का वो है।
हम्म हम्म Sony Liv का है Sony Liv का
और it's it's a very Sony Liv का शो है। सो, सोनी लिव का ही है मेरे ख्याल हाँ।
ओके।
सोनी लिव का है। हाँ तो इट्स यार बड़ा अजीब सा है मतलब the whole scape of OTT OTT आया ऐसे था कि भैया बुरी पिक्चरों से थोड़ा छुटकारा मिलेगा but now we have shows like Indian Police Force right
हम्म हम्म। देखा ही नहीं गया भाई मुझसे। मैं मतलब मैं ज़्यादा उम्मीदें थी नहीं मेरी वीडियो बनाने के इंटेंशन से ही देख रहा है चलो कुछ खराब होगा तो वीडियो बना के गाली दे दूंगा।
<laughs> भाई। हम्म हम्म हम्म।
तो फिर भी नहीं देखा गया मैं छोड़ ही दिया उसको। मैंने वीडियो वीडियो भी नहीं बनाई शायद उसके ऊपर। नहीं बनाई I think नहीं बनाई I think I think
नहीं नहीं बनाई थी नहीं बनाई थी आईपीएफ भाई बहुत चूतिया फ़िल्म है यार बहुत चूतिया फ़िल्म है बहन।
वो वो शुरुआत में जब वो दिखा रहे ना कि वो अ, अ, सिद्धार्थ मल्होत्रा सिद्धार्थ मल्होत्रा वहां बॉम्ब रखा हुआ है गाड़ी में और ये चल के जाता है अकेला और सबकी फटी पड़ी हुई है और मैं बोला ये भगवान।
फ़िल्म करा शो। बम लेके आता है। <laughs> यार रोहित शेट्टी तेरे को क्या लगता है? Rohit Shetty as a director एक बबल में ही फंसा हुआ है वो अपने अर्ली टू थाउजेंड वाले बबल में फंसा हुआ है।
हम्म
उसको लगता है कि मैं ये फॉर्मूला लगाऊँगा क्रिंज डायलॉग्स क्रिंज और वो डालूँगा तो बहुत हिट हो जाएगा। लोगों की ना झांटे इलेक्ट्रीफाई हो जाती हैं कोई भी का पोस्टर देख के। अब वो अर्जुन कपूर आया ना अर्जुन कपूर का पोस्टर आया सिंघम का ठीक है?
हम्म हम्म।
लोग कह रहे हैं वाह क्या पोस्टर है रोहित शेट्टी बना दिया। क्या लग रहा है तेरे को क्या होगा सिंघम थ्री में? सर्कस जैसी पिक्चर होगी सिंघम थ्री।
हाँ पता नहीं।
मैं तेरे को मेरे से लिखवा के ले ले यार। यार टीजर ट्रेलर से पता लग जाता है यार फ़िल्म के क्या होने वाला है।
ना नो आई हाँ बट I I थिंक वो सिंघम थ्री से कम बैक करेंगे रोहित शेट्टी। क्योंकि क्योंकि मतलब एक जो ठीक है मतलब तुमको पसंद नहीं आ सकती मुझे पसंद नहीं आ सकती बट उनका जो एक मास ऑडियंस जो उन्होंने बना के रखा हुआ है ना वो उनको पता है कि उनको क्या चाहिए।
मेरे को लगता है कि हाँ। हम्म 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 हम्म
सर्कस से ही miss fired but I think कि वो सिंघम थ्री में he will come back.
हम्म। Circus से नहीं वो सूर्यवंशी भी मिसफायर होती। सूर्यवंशी सिर्फ़ इसलिए चली थी सिर्फ़ और सिर्फ़ क्योंकि तब लोगों को घर से बाहर निकल के थिएटर जाना था।
हाँ हाँ और तीन एक्टर एक साथ आए हुए थे।
Sooryavanshi was an equally bad film हाँ Sooryavanshi was an equally bad film भाई <laughs> हाँ हाँ।
<laughs> अबे एंड में वो जब तीनों आते हैं ठीक है मारे जा रहे मारे जा रहे मैं बोल रहा हूँ अभी इतने लोग आए कहाँ से थे?
भाई एक पुलिस ड्रामा आयरनी देख रोहित शेट्टी के पुलिस ड्रामास की वो पुलिस ड्रामा बनाते हैं which is far away from any police angle in reality far away from any police reality right वो नियर अबाउट कोई मतलब तू कह रहा है ना मिसफायर एक मिसफायर नहीं है भाई ये तो हर बॉल पे ही क्लीन बोल्ड हो रहा है। सर्कस ले ले सूर्यवंशी ले ले सूर्यवंशी से पहले कौन सी फ़िल्म आई थी? आ, मेरे ख्याल सिम, सिम्बा भी कोई खास फ़िल्म नहीं थी सिम्बा भी was
सिम्बा थी सिम्बा थी। मेरे को अच्छी लगी थी Simmba.
Simmba was a good entertainer not bad but Simmba was nothing like on the levels of Golmaal और the things that he has made in the past तेरे को पता है गोलमाल क्यों हिट हुई थी?
hmm, हाँ वो तो
Rohit was still taking risks with scripts like Golmaal जहाँ पे स्लैपस्टिक को भी पुश किया जा रहा था कैरेक्टर्स बिल्ड करे जा रहे थे। आईपीएफ में कौन सा कैरेक्टर बिल्ड करा है? और सिंगम में तेरे को क्या सिंगम में इसने पूरी इंडस्ट्री को इकट्ठा कर लिया। It has come down to a point with Rohit कि रोहित को लगता है कि मैं बड़े बड़े स्टार ले आऊँगा और टैं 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 करके सायरन बजा दूँगा तो people would be very enamoured by my creation but now when you have directors like Sandeep Reddy Vanga and all all the other all the other directors like Siddharth Anand pushing the envelope of making films, I don't I don't think so where where, where Rohit Shetty stands.
वो तो है।
Very perplexed. Fighter का देख ले तू फाइटर तेरे को क्यों लगता है इतनी हेट मिली फाइटर को?
फाइटर क्या हुआ?
फाइटर को इतनी हेट क्यों मिली तेरे को क्यों लगता है?
फाइटर को हेट मिली थी? कौन दे रहा था?
अरे फाइटर को बहुत हेट मिली है। फाइटर कहाँ चली? फाइटर एटलीस्ट डिजर्व करती थी पाँच सात सौ करोड़।
हाँ मतलब मूवी हाँ यप यप। हाँ मतलब मूवी करती तो थी बट मैं खुद सरप्राइज़ था कि भाई कैसे नहीं चल रही पिक्चर ये अच्छी तो बनाई है उन्होंने।
हम्म। एग्जैक्टली, और लोग कह रहे हैं भाई क्रिंज कहानी है।
व्हाट
अगर यही चीज़ यही चीज़ अगर साउथ में बनी होती तो भाई इसको बोला जाता ओ भाई वो पाथ ब्रेकिंग कर दिया ये कर दिया वो कर दिया।
हाँ मतलब उसके अंदर देखो कुछ चीज़ें हैं जो थोड़ा थोड़ी ज़्यादा ओवर द टॉप चली जाती है बट वो एक मूवी है तुमको एक्सपीरियंस दे रही है मेरे को मज़ा आया थिएटर में देखने।
हम्म हम्म हम्म।
और हाँ बट वो बाद में जो नहीं चली वो दैट वाज वेरी शॉकिंग और शायद मेकर्स को भी इसका रीजन समझ में नहीं आया इसलिए वो डायरेक्टर बोलते बैठे कि लोग प्लेन में नहीं बैठे इसलिए उनको और ठीक है भाई।
भाई मेरे को बहुत मज़ा आया देखने में। हम्म हम्म। वो बेचारा इंटरव्यू में बैठ गया एंड ही लिटरली जो तू कह रहा है ना it's right hundred percent on point कि भैया उसको समझ ही नहीं आया कि क्यों नहीं चली मेरी पिक्चर अच्छा नेशनलिज्म था पाकिस्तान को भी पेला गया इसमें ठीक है कोई पाकिस्तान प्रेम भी नहीं दिखाया डायलॉग बाजी थी और बढ़िया वीएफएक्स थे यार डी के ही वीएफएक्स थे और अच्छे वीएफएक्स थे फिर भी नहीं चली।
क्यों नहीं चली हाँ तो हाँ डायलॉग बाजी थी। हाँ हाँ। फाइटर जेट का एक्शन वगैरह काफ़ी सही था उसका बट इनफैक्ट मैं सरप्राइज़ था कि फ़र्स्ट हाफ़ में वो एक्शन से ज़्यादा वो स्टोरी पे फोकस कर रहे थे।
पता नहीं। हम्म।
जो पूरा वो कैरेक्टर उनके आसपास आपस के बीच का इंटरेक्शन दीपिका के साथ रिलेशन वगैरह।
एग्जैक्टली हम्म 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 हम्म।
वो, वो मैं सरप्राइज़ हुआ था देखकर और अच्छा लगा था बट लोग देखने ही नहीं गए।
भाई गदर गदर हिट हो गई, जहाँ पे हाइपर नेशनलिज्म चूतड़ों में दे रखा है तुम्हारी खामा खा बेमतलब का नेशनलिज्म, और फाइटर जहाँ पे कहीं भी चीख चीख के नेशनलिज्म नहीं दिखाया जा रहा, बल्कि वो दिखाया जा रहा है तुम्हारी एयरफोर्स के थ्रू, उनके जज्बे के थ्रू। और यार रिसर्च भी है ना फ़िल्म में, देख कुछ कुछ जगह तो तुम सिनेमैटिक लिबर्टी ले सकते हो, बट कहीं जगह रिसर्च दिखती है तुम्हें, उनके आर्मी फटीग्स कैसे हैं, उनके बैजेस कैसे हैं, सल्यूटेशंस कैसी हैं, वो सारी चीज़ें, सुखोई कैसे दिखाया है इन्होंने, ठीक है, एफ सिक्सटीन पाकिस्तानी कैसे दिखाए हैं, ऑल दो हरे रंग के कर दिए इन्होंने एफ सिक्सटीन, वो थोड़ा चूतियापा मुझे लगा। बट वो इसलिए करे होंगे, मैं तेरे को बताता हूँ, क्योंकि ना डिफ्रेंशिएट डिफ्रेंशिएट, हाँ हाँ, क्योंकि यूजुअली आउटर तो सेम ही लगता है ना, अगर जब तक तू झंडे का वो नहीं देखेगा, एम्बलम नहीं देखेगा किसी कंट्री के फ्लैग का, तो तेरे को समझ नहीं आएगा कौन सा प्लेन कौन सी कंट्री का।
ग्रीन कलर ताकि वो उसमें समझ में आए कि हाँ ग्रीन और हाँ उसके लिए। हाँ प्लेन का। हम्म।
So that's what was happening.
इसीलिए ग्रीन कर दिया उसको।
भाई प्रभास भाई साहब के बारे में क्या कहना है आपका? बहुत कंट्रोवर्शियल मामला हो जाता है।
प्रभास। प्रभास देखो आई मतलब पर्सनली जानता नहीं बट मेरे ख्याल से इंसान सही होंगे वो।
पर्सनली
उनके उनके कुछ फैंस बहुत बहुत हुए।
हाँ, बहुत टॉक्सिक है ना।
बहुत बहुत ज़्यादा। कुछ ही है ठीक है कुछ इतने सही है लेकिन इतना वो एक्टर का नाम खराब कर रहे हैं एक्चुअली
हाँ हाँ हाँ, बहुत ज़्यादा, बहुत ज़्यादा रैबिड फैंस हैं भाई। आ, <laughs> भाई मेरे को पता है, पता नहीं तूने देखी है कि नहीं देखी, तो मैंने अपने थंबनेल पे डाला था प्रभास की वो डायनासोर की टट्टी आ, सालार देखने के बाद, ठीक है bro, छः दिन तक ये जो जो लोगों की तू बात कर रहा है ना, ये मेरे पीछे आए थे, घर बार सब कुछ छोड़ के अपना।
oh no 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 no
भाई I was murdered in the comments. मैं सुबह उठा हूँ, मेरा इंस्टाग्राम टेक ओवर कर लिया भाई, तीन साढ़े तीन हजार कमेंट थे। पहले चार से छह पोस्ट पे ना मेरे को अपने कमेंट्स बंद करने पड़े, पता है तेरे को।
ओ भाई अबे यार शिट वे
सही कह रहा है तो इसके जो फैंस हैं वो बहुत ज्यादा टॉक्सिक है भाई, बहुत ज्यादा टॉक्सिक है। एंड एंड इवन दो, हाँ क्या बोल बोल।
मतलब मैं जैसे ठीक है अब आ, तुमको पिक्चर पसंद नहीं है तुमने कुछ लिख दिया उस पर गुस्सा हो गया मतलब मेरे को ठीक लगी थी वो मूवी मैं एक दूसरे यूट्यूबर के साथ देखने गया था थिएटर से जब हम लोग बाहर निकल रहे थे हमारा डिस्कशन उसमें हम दोनों की बहस हो गई क्योंकि उसको बिल्कुल पसंद नहीं है।
हम्म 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 हाँ
मैं बोला मेरे को मेरे को एक्सपेक्टेड था कि कैसी पिक्चर होगी और वैसी ही बनाई उन्होंने इसलिए मैं ठीक है मैं मैं ओके हूँ इसके साथ।
हाँ हाँ हम्म राइट हाँ
और फिर मैंने आके रिव्यू में भी वही बोला कि ठीक है देखो ये कमियाँ और ये मेरे को एक्सपेक्टेड था इसलिए ठीक लगा।
हाँ हाँ हाँ
फिर भी भाई मेरे को मोहित को पीछे हाँ इतनी सी भी कमी निकाली तो कैसे निकाल दी?
हाँ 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 तूने कमी कैसे निकाल दी? हाँ तूने तो
फिर मेरी मदर को बीच में लाया मेरी सिस्टर को बीच में लाया।
भाई कैसे निकाल दी
अरे बाप रे।
भाई? मुझे तो मुसलमान बना दिया। मैं, मैंने डंकी की तारीफ कर दी और इसको बोला, कह रहा कि भाई इसको हल्के की, शाहरुख खान को हल्का बोलते हैं इसके fans for no reason at all, हल्के के हल्के का फैन है ये तो मुसलमान है। अगर तुम्हें अगर तुम्हें प्रभास की पिक्चर नहीं पसंद तो तुम मुसलमान हो।
ये लॉजिक है प्रभास के फैंस का।
ओ भाई।
और भाई जैसे तू अपना एक्सपीरियंस बता रहा है, तूने मीडियोकर रिव्यू दिया, तूने कहा कि भाई ठीक है पिक्चर, ये अच्छा है ये बुरा है, तेरे को बुरी कैसे लग गई कोई चीज? तेरे को बुरी कैसे लग गई? प्रभास ने पादा है तो उसमें गुलाब की खुशबू ही निकलेगी। <laughs> मतलब ये ये लॉजिक है भाई इन लोगों का, ये लॉजिक है इन लोगों का। मेरे को समझ नहीं आता क्यों भाई क्यों। और जबकि पांच पिक्चरें पिछली इतनी बुरी हैं प्रभास की, इतनी बुरी हैं कि इट ब्लोज माय माइंड. कल की, हाँ क्या कह रहा है बोल बोल।
मतलब आई थिंक इस बार जो क्लैश हो गया ना वो चीज़ों को और ज़्यादा नेक्स्ट लेवल पे लेके गया।
हम्म
लाइक जैसे उनकी साहो आई हुई थी, फिर उसके बाद राधे श्याम वगैरह अच्छी नहीं थी, लोग बोलते थे, मतलब थोड़ा हेट मिलता था वो ठीक था।
हाँ। हम्म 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 तो क्लैश भी जानबूझ के कराया गया।
इस बार बिकॉज ऑफ द क्लैश और बिकॉज इमेज पे बात आ गई ना कि शाहरुख खान की, हाँ वो तो वो अलग अलग, हाँ वो तो भाई एक डेढ़ साल पहले से उन्होंने स्लॉट बुक करके रखा हुआ था।
डंकी वाज स्लेटेड टू रिलीज. यार ये बहुत तगड़ा मार्केटिंग टैक्टिक था प्रभास की टीम की तरफ से या फिर डायरेक्टर की टीम की तरफ से कि इसको क्लैश कराओ, क्योंकि आदि पुरुष के फेलियर के बाद they needed a huge controversy to get the people to the theatre, get the people to the theatres, ठीक है। और वो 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 होगा कैसे, तो खुद सोच, शाहरुख से लड़ा दो, ठीक है, इतनी बड़ी फिल्म आ गई, इसको नॉर्थ बेल्ट में कैसे चलाएंगे भाई। आदि पुरुष, तेरे को लगता है आदि पुरुष में अगर कोई बॉलीवुड एक्टर लीड में होता उसको दोबारा कोई पिक्चर मिलती?
नहीं खत्म भाई। मैं ये पॉइंट मैंने कई बार बोला हुआ है कि बाहुबली टू के बाद, ठीक है, जो तीन चार पिक्चरें जितनी गई है, अगर कोई दूसरा एक्टर होता, इनफैक्ट रणबीर कपूर भी होता तो लोग बोलते कि नहीं भाई खत्म हो गया अभी ये तो।
हम्म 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 हाँ हाँ हाँ
तीन तीन चार चार इतनी बड़ी पिक्चर है, मतलब बाप रे।
हाँ बाप रे।
बट स्टिल
और आदि पुरुष में तो अधर्म किया है भाई, पाप किया है इन्होंने, पाप किया है, और फिर भी प्रभास और ओम ओम राउत तो वो हो गया भैया अंडरग्राउंड, वो तो दिखाई नहीं, <laughs> दिखाई नहीं वो, ठीक है। अब वो राम मंदिर की इनॉग्रेशन में दिखा था मेरे को, हाथ जोड़ के खड़ा हुआ था।
वो वो मेरे ख्याल से अवतार की स्क्रीनिंग पे गया था।
<laughs> भाई प्रभास घूम रहा है, अगर यही राम, भगवान राम का कोई कैरेक्टर कोई खान प्ले कर लेता ना भाई, और ये जो इन्होंने पिक्चर बनाई है भाई, उसका ऐसा बॉयकॉट होता ना, ऐसा उसको देश निकाला दे देते। लेकिन प्रभास ने बनाई है, प्रभास टट्टी करेगा तो भी बहन कमल के फूल निकलेंगे उसमें से, तो तो वो वाला हिसाब है भाई इनका। अब तू कल्कि, कल्कि मेरे को भाई as conceptualised as a concept कल्कि I am very excited to see कि भाई ये साईफाई के साथ करते क्या हैं, ठीक है।
हम्म
ऑल्दो इन्होंने यहाँ वहाँ से चीज़ें उठाई हैं साईफाई यूनिवर्स में से, हॉलीवुड के, ठीक है, और <clears throat> बहुत छोटे मोटे स्टूडियो से भी इन्होंने चीज़ें उठाई हैं, ठीक है।
हम्म
लेकिन लेट्स सी क्या होता है। लेकिन प्रभास वहां भी पोस्टर में देख ले तू, मुंह कहीं है,
पहला वाला उसका पोस्टर क्वेश्चनेबल था कि ये ये क्या कर दिए तुम।
<laughs> ये क्या कर दिया। अब तो उसके मेकर से वो आई है ना स्टेट स्टेटमेंट आई है कि भाई ये कोई छोटी मोटी पिक्चर नहीं है, ये, ये वो बोला था ना, ये कोई आदि पुरुष नहीं है, ऐसे कुछ बोला था उसने, ये कोई आदि पुरुष नहीं है।
हाँ।
हाँ अभी दो तीन हफ्ते पहले की बात है, काफी न्यूज चली थी, ये कोई आदि पुरुष नहीं है, या फिर ये कोई, उसने किसी पिक्चर पे डिग लिया था ये बोलते हुए कि इसका वीएफएक्स ऐसा नहीं एक्सपेक्ट करना, ये बहुत बढ़िया होने वाली है।
ओके। हम्म
That's what he meant, so he took a dig on the other film.
But the whole point was कि मेरे को कल्कि देखनी है कि भाई कैसी होगी कल्कि राइट बट बट प्रभास भाई साहब है उसमें तो I have my doubts in place लेकिन यार एक चीज तू देख बैक टू बैक पांच फिल्में मेगा फ्लॉप्स देने के बाद he is the same guy who can still make over 200 crore in, in like two three days.
हम्म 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 हम्म। हम नहीं प्रभास की देखो जो पिक्चर खराब गई है वो भी ओपनिंग में है।
Hmm hmm
Like first one day two day तो वो तो रिकॉर्ड ही है ही उनका।
रिकॉर्ड ही है हाँ हाँ
भले ही आगे मतलब मूवी चले नहीं चले तो ये है मतलब जो फैंस वगैरह बोल रहे हैं ना बाहुबली टू से जो उन्होंने अर्न किया है स्टिल आज भी है उनका वो।
हम्म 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 वो वही ना is is that not what do you think about this कि भाई क्यों हो रहा है कैसे इतना पुल है कैसे ऐसे तो यार आमिर खान है हमारे पास आमिर खान ने दंगल से तारे जमीन पर इतना जबरदस्त पुल था लाल सिंह चड्ढा नहीं पुल कर पाई क्राउड्स को थिएटर में और अब सितारे जमीन पे I hope so that it pulls क्योंकि I want Aamir to come back with a huge bang because he is one of the most intelligent film makers that we have but मुझे नहीं लगता कि वो इतना पुल कर पाएगा आफ्टर जो भी कंट्रोवर्सी हुई है लेकिन प्रभास भाई साहब is still pulling crowds irrespective of what he does on the screen.
हम्म हम्म hmm हम्म। क्योंकि मतलब वो जैसे तेलुगु वो साइड साउथ के अंदर मतलब स्टार को जो फॉलो करने वाला कल्चर है ना वो बहुत तगड़ा है।
Hmm
तो I think that is one of the reason कि मूवीज उनकी ओपनिंग अभी भी ले रही है और भले ही वो मतलब फ्लॉप पे फ्लॉप देख रहे हैं बट उनकी हर पिक्चर नॉर्थ में भी देखो बस करती है हमेशा।
hmm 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 hmm
क्योंकि आर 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 के बाद जैसे नाम हो गया था ठीक है आर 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 हिंदी में चली थी अच्छी खासी उसके बाद रामचरण की एक आई हुई थी उनके फादर के साथ उसका तो कुछ भी नाम नहीं हुआ यहाँ पे।
hmm hmm नहीं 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 नहीं
हाँ बट वही वही प्रभास का नाम जुड़ जाता है तो वो नॉर्थ में भी उस पिक्चर का नाम हो ही जाता है क्योंकि वो नॉर्थ में भी हाउस होल्ड नेम बन चुके हैं ऐसा।
हम्म हम्म हाँ, प्रभास को छोड़ के मेरे को लगता नहीं कोई भी हाउस होल्ड नेम है इतना साउथ इंडस्ट्री में लाइक रामचरण है बट रामचरण is still कि अगर आर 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 जैसे कोई स्पेक्टिकल आ रहा है वो भी रामचरण और जूनियर एनटीआर की वजह से इतना पुल नहीं होगा उस पिक्चर का आर आर का जितना उसके डायरेक्टर की वजह से।
हम्म। हम्म राजामौली।
The director वो हाँ राजा मौली की वजह से कि बाहुबली के बाद इतना बड़ा स्पेक्टिकल इन्होंने बनाया है so people would go and watch it लेकिन प्रभास के लिए लोग people are not considerate about the director that as much as they are interested in watching Prabhas.
हम्म।
So ये एक भगवान की एक भगवान की आशीर्वाद है प्रभास के ऊपर कि भाई लैंड माइन के ऊपर चलने के बावजूद भी अभी तक कोई लैंड माइन फटी ऐसी नहीं है जिन्होंने जिन्होंने उनको उनका स्टारडम खत्म करा हो। सो, अब मैं I hope so कि वो कल्कि में डिलीवर करे।
हाँ।
मेरे को लगता है कल्कि एक अच्छा एक्सपीरियंस होगा थिएटर में देखने के लिए। That's what I think let's see क्या होता है।
हाँ मैं भी एक मैं भी बहुत एक्साइटेड हूँ उसके लिए क्या करते हैं वो। बाकी की कास्ट वगैरह भी है अमिताभ बच्चन दीपिका पादुकोण।
Let's see.
Amitabh Bachchan Amitabh Bachchan का यार गण, गणपत में क्या
मैं वही वही मैं वही दिमाग में आ जाता है कि तुमने पोस्टर में डाल दिया ट्रेलर में डाल दिया पिक्चर में थे कितने इतने से।
सेम आ रहा था ना? हाँ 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 इतना सा। और वो सेम टू सेम मैंने जब रिव्यू किया था उसका कॉपी करा हुआ है भाई वो। वो पूरा लुक जो है पता है अमिताभ बच्चन का गणपत में है वो एक बहुत 2012 के किसी अवार्ड विनिंग नेट जियो की फ़ोटो में से है किसी बंदे का। मैंने अपने पूरे रिव्यू में वो डाला था कि भाई ये देखो ये अमिताभ बच्चन है और ये ये बंदा है यहाँ से कॉपी गणपत में हर चीज़ कॉपीड हर चीज़ कॉपीड बैट मोबाइल से लेके बैट विंग से लेके हर चीज़ कॉपीड थी भाई।
फिर भी
भाई it's an endless pit of discussion Ganapath. और मुझे लगता है टाइगर श्रॉफ अब इंटरेस्टेड भी नहीं है यार।
गणपत तो
आ, कोई ढंग की पिक्चर करने में वॉर ही बचाएगी उसको।
वॉर वॉर में है क्या वो? वॉर टू में नहीं है शायद या आएगा।
वॉर टू में अब ज़िंदा कर देंगे ना उसको मर गया था ना पहले पार्ट में ऐसा कुछ था मेरे को भी नहीं याद मर गया था।
पहले में तो मर गया था। पहले में दो रोल थे उसके दोनों मर गए थे।
<laughs> अच्छा हुआ मार दिया है। अब अगर ज़िंदा कर, अबे वो वॉर भी ऋतिक की वजह से चली थी। और जो उसमें उस टाइम पे वो दिखाया गया था कि भैया इतने बढ़िया वीएफएक्स हैं एंड स्टफ लाइक that जो स्केल था फ़िल्म का वो बहुत बढ़िया था। बट let's see क्या होता। तो अब क्या कर रहा है? नेक्स्ट नेक्स्ट क्या है? योद्धा और मर्डर मुबारक?
योद्धा मर्डर मुबारक तो ट्रेलर से मेरे को भाई सस्ती नाइज आउट लग रही थी वो।
अच्छा।
हाँ।
मेरे को मे, मेरे को थोड़ा सा नाइव्स आउट का आया था फील उससे but I still think so कि प्रति प्रतीक कह रहा हूँ यार क्या नाम है?
हाँ। पंकज त्रिपाठी।
पंकज त्रिपाठी जी पुल ऑफ़ कर लेंगे इस चीज़ को मेरे को लगता है।
मतलब आई थिंक मूवी अलग होगी बट ट्रेलर को जिस तरीके से उन्होंने एडिट किया हुआ था ना पूरा उससे मेरे को नाइव्स आउट का ज़्यादा लगा।
हम्म हम्म
और पंकज त्रिपाठी मतलब पहले मैं बहुत ऐसे होता है ना कि भाई आप आँख बंद कर बिलीव कर लोगे कि हाँ ये बंदा है तो अच्छा काम करेगा।
हम्म हम्म।
पहले मैं वैसा बिलीव करता था बट फिर मैंने उनकी अभी देखी थी मैं अटल हूँ।
अब नहीं ऐसा। <laughs>
मैंने पूरी पिक्चर देखी जाके थिएटर में और मेरे को बिलीव नहीं हो रहा कि भाई ये पंकज त्रिपाठी है।
हम्म। हाँ इतनी बुरी फ़िल्म थी।
कैसे? इत, इत...
इससे इससे पहले बुरी थी वो वाली मोदी जी पे जिसमें जो विवेक विवेक ओबरॉय वाली मोदी जी बन के आया था जिसमें विवेक ओबरॉय भाई वो पिक्चर तो आँखों में दर्द हो जाएगा तेरे वो फ़िल्म देख के।
वो नहीं देखी मैंने। अच्छा वो नहीं ये देखी थी याद भी नहीं वो मेमोरी से हट गया है मेरे।
अब तो ये वो ट्रेंड बन गया ना अब वो आ रही है ना जेएनयू जहांगीर नेशनल यूनिवर्सिटी देखा तूने?
हाँ।
<laughs> जेएनयू को जेएनयू का नाम चेंज कर दिया भाई जहांगीर नेशनल यूनिवर्सिटी कर दिया भाई।
ओके।
हाँ पता नहीं कोई भाई वो प्रोपेगेंडा फ़िल्म आ रही है। बहुत सारी आ रही है अब तो वेव चल पड़ी है बस्तर आ रही है एक और पता नहीं उसमें कितना प्रोपेगेंडा होगा कितना वो होगा।
हम्म वो भी वो भी कल ही है।
अच्छा वो भी कल ही है?
हाँ पंद्रह को हाँ पंद्रह कल ही है।
हाँ। अदा अदा शर्मा ना वो बन चुकी है फीमेल विवेक अग्निहोत्री। अदा शर्मा स्टेपल हो चुकी है इन फ़िल्मों के अंदर। भाई
मतलब देखो वो अंडरस्टैंडेबल भी आपको अपना एक्टिंग करियर देखना है ठीक है। उससे पहले आपको मेरे को हिस्ट्री नहीं पता बट उतना ज़्यादा कोई जान नहीं रहा था केरला स्टोरी से आप उस मूवी के लीड हो और वो जितना भी डेढ़ सौ दो सौ करोड़ जाती है तो आपको लगेगा कि हाँ चलो एक बार और करते हैं।
हम्म। हम्म।
Maybe this is my calling तो इसलिए उन्होंने अब सेकंड टाइम किया हुआ है। <laughs> सेकंड टाइम आप कितना खराब करते हैं वो कल दिखेगा।
वो कल दिखे दिखे वो वो ट्रेलर में ही दिख रहा है वो ट्रेलर में ही दिख रहा है। यार मेरे को तो ये लगता है कि टीजर ट्रेलर तुम्हारे को फिफ्टी परसेंट कहानी बता देता है पिक्चर की कि क्या होने वाला है।
हम्म हम्म।
बीएमसीएम का टीजर मेरे गले से ही नहीं उतरा था। हिसाब से इन्होंने चीज़ें करी है ना उस ट्रेलर में। और फिर गाने तुम्हें क्या दिख रहा है? गाने दो ऐसा लग रहा है दो दो दिन में शूट करके डाले हुए। सो बीएमसीएम को लेकर मैं तो होपफुल नहीं हूँ। I hope कि भैया अक्षय का वापस वापसी हो जाए इस फ़िल्म से जो कि हाईली अनलाइकली है।
हम्म।
हाईली अनलाइकली है। ट्विटर इन्होंने पूरा खरीद लिया है। बीएमसीएम को ट्रेंड करवा रहे हैं। हर जगह तो वो आईएमडीबी भी खरीद लिया है।
अरे बाप रे।
आईएमडीबी खरीदा हुआ है। ठीक है बहुत सारे पेड रिव्यूज़ आएँगे इसके देख लियो तो।
हाँ।
बहुत सारे पेड रिव्यूअर्स आने वाले
रिलीज़ से पहले तो रिलीज़ से पहले तो आईएमडीबी पे बिलीव नहीं करना चाहिए।
भाई रिलीज़ के बाद भी आईएमडीबी पे सिर्फ़ उन उन कमेंट्स पे बिलीव करना चाहिए जिनके यूज़र नेम ठीक होते जब भी तेरे को अबे क्रैक जैसा चूतियापा भाई क्रैक क्रैक जैसा चूतियापा 7.9 रेटेड है। भाई 7.9 रेटेड है। एक यूट्यूब चैनल है कोई वहाँ पे उस विद्युत जामवाल ने जाके अभी हम सबको बोला है तेरे को पता है? तेरे को मेरे को पीजे को सूरज को हाँ हाँ नाम नहीं लिया लेकिन ये बोला कि रिव्यूअर्स ना पैसे लेके मेरी पिक्चरों को गलत बोल रहे हैं।
क्या बात कर हाँ।
अबे पैसे लेके गलत कौन बोलेगा तेरी? और हमें कौन दे रहा है तेरी पिक्चरों को गलत बोलने के लिए पैसे यार? मैं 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 उस पूरी वीडियो का रोस्ट सोच रहा था रोस्ट करने का वो मैं करूँगा विद्युत का। वो वो भाई वो बंदा ना हिल चुका है दिमाग से। I used to admire him a lot ठीक है?
okay.
बट उस वहाँ जाके बोला भाई ये यूट्यूब वाले सारे के सारे पेड क्रिटिक्स हैं इन लोगों ने मेरी पिक्चर ही ली। अबे तूने क्रैक देखी है ना? देखी ना तूने क्रैक भाई यार यार मतलब छपरियों का टिकटॉक है वो तीन दो घंटे का। वो पूरा पूरी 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 पूरी।
अबे यार शिट वे। वो मूवी मेरे को याद रहेगी एक कमेंट के लिए। जैसे मूवी में वो अलग अलग जो कॉन्टेस्टेंट होते हैं ठीक है पार्टिसिपेंट्स जो होते हैं उसको इंट्रोड्यूस कैसे करते हैं?
हाँ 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 अलग अलग
ये रशिया से है ठीक है ये अमेरिका से ये ब्रिटेन से। तो उसमें वो जो उसका एक जो सबसे जिगरी बन जाता है उसको बोलते हैं I am from Africa और उसका जब नाम भी आता है तो अफ्रीका लिखे। मैं बोल रहा हूँ वो कॉन्टिनेंट है भाई <laughs> कंट्री लिखो।
इनकी स्टोरी में भाई हाँ इतना सही पॉइंट पकड़ा तूने मैंने नहीं पकड़ी थी ये चीज़।
अफ्री अफ्रीका ठीक ठीक है क्या? उसको मैंने ट्वीट किया कि भाई ये क्या है अफ्रीका कॉन्टिनेंट है कंट्री नहीं। और जबकि इजिप्शियन होता है इजिप्ट का एक होता है बंदा और वो भी अफ्रीका में आता है।
हाँ।
और मूवी के अंदर उन दोनों का दिखाया भी है ठीक है। तो तो मैं कमेंट कर रहा हूँ कि इनको कोई बताओ ये एक कॉन्टिनेंट है कंट्री नहीं।
हम्म।
तो उसमें एक बंदा कमेंट में क्या कर रहा है तू पिक्चर नोरा फतेही को देखने गया था या पिक्चर देखने गया था?
हाँ।
नोरा को देख वो चार चार कॉन्टिनेंट साथ लेके घूमती है। <laughs> मैं बोला
भाई ये तो इसकी टारगेट ऑडियंस है। और फिर ये हमें कहता है कि हम तुमने तो पिक्चरों को गलत बोल दिया। भाई मतलब वो वहाँ बैठा हुआ है और वो यूट्यूबर है, वो उसको बार बार बोल रहा है, आप आपके ये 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 बार बार पोक करने की कोशिश कर रहा है कि हम सबके नाम लिए जाए।
ओके Okay.
But that's not the whole point right कि the whole point is that your film is bad. If your film was good we would have said it's a good film.
उनकी जो खुदा हाफिज आई थी भाई सरप्राइजिंग मेरे को इतनी अच्छी लगी थी।
It was a good film. हाँ it was a good film.
खुदा हाफिज बहुत सही खुदा हाफिज टू भी बहुत अच्छी उनकी।
इट इट जो आईबी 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 71 था आईबी 71 नाम था ना वो फ़िल्म भी बुरी नहीं थी।
हम्म आई बी सेवेंटी वन था। हाँ हम्म।
वो फ़िल्म भी बुरी नहीं थी बिल्कुल भी। बट ठीक है भाई अब उनको अच्छा बोला तो वो नहीं माने लेकिन ये क्रैक को बुरा कैसे बोल दिया तुमने? क्रैक में मैंने ये कर दिया। भाई वो तू ट्रेन पे कूद रहा है तेरे को देख के दस लड़के और स्टंट करेंगे वो मारे जाएँगे तारों में फंस के। भाई हेयर स्टाइल क्या करा लिया? तीन रंग के बाल करा लिया भूरे रंग के। पूरी पिक्चर में पता नहीं क्या बना हुआ है भाई। I still don't understand CRAKK का तो मुझे समझ नहीं आया। And Vidyut I hope he does he chooses really good scripts मेरे को I I only hope that कि ये।
हम्म हम्म।
ठीक है भाई देखते हैं योद्धा कैसी होती है। आई होप सो दैट मेरे को लग रहा है यार फ़िल्म डिसेंट होगी वो लेकिन वो चलेगी नहीं। मेरी ये प्रेडिक्शन है कि वो थिएटर्स नहीं चलेगी नहीं वो थिएटर्स नहीं फिल कर पाएगी।
हम्म चलेगी नहीं।
It would be a good film OTT पे चलेगी देखिए।
हाँ। मतलब वो शे, शेरशाह को रेप्लिकेट करने के लिए मतलब इसको चूज किया मेरे को ऐसा लगता है क्योंकि उसके बाद ही पूरा अनाउंसमेंट वगैरह सब डन किया था।
ओटीटी रिलीज़ पे चलेगी। हम्म हम्म। वही वही वही।
और वो, वो मैजिक कैप्चर करना आई डोंट थिंक सो कि पॉसिबल होगा।
नहीं आई डोंट थिंक सो वो रिक्रिएट नहीं हो पाएगा क्योंकि यार उसमें रियल लाइफ भी इन्वॉल्व थी ना।
हम्म।
उसमें रियल लाइफ एक एंगल इन्वॉल्व था इंडियन आर्मी ऑफिसर का विक्रम बत्रा जी का।
हम्म। हम्म।
तो बहुत सारी चीज़ें हैं जो वो रेप्लिकेट नहीं कर पाएँगे बट आई स्टिल थिंक कि ये बंदा जो स्टीरियोटाइप हो रहा है ना आर्मी रोल्स में this is one stereotype that I would love to watch कि मुझे अच्छा लगता है उसको आर्मी रोल में देख के।
हम्म। हम्म।
This is my personal feeling about it
मतलब इसके अंदर वो नेचुरल फील भी हो रहा है। कुछ कुछ मूवीज़ के अंदर तुम देखोगे कि एक्टर सूट नहीं करता बट योद्धा के अंदर।
अब तू बीएमसीएम के ट्रेलर में देख लेना, उन्होंने जो आर्मर पहना हुआ है टाइगर श्रॉफ ने जो आर्मर पहना बॉडी आर्मर का क्या मतलब होता है? यहाँ गोली लगने से बचाएगा तेरे। उसके यहाँ पे वी शेप है भाई आर्मर।
दिल दिल खुला है दिल में गोली मार लो तुम।
दिल खुला दिल पे गोली मार ले एप्स पे मत मारियो।
ठीक एप्स में नहीं लगना चाहिए।
<laughs> दिल पे गोली मार।
अबे यार।
भाई बहुत स्टूपिड है भाई, वो बहुत स्टूपिड है। वो पूरी पूरी फ़िल्म बहुत बहुत मज़ा आने वाला है उसको रिव्यू करने में। मैं वेट कर रहा हूँ बीएमसीएम का ट्रेलर ड्रॉप हो छब्बीस तारीख को विल सी की क्या होता है।
अबे
ठीक है।
अबे यार।
ठीक है बादल भाई thank you so much for coming in ठीक है भाई थैंक यू फॉर कमिंग और अच्छा लगा यार तेरे से बात करके।
चलो thank you invite करने के लिए।
विल डू समटाइम अब मैं सोच रहा हूँ सारे आ जाओ तुम तीनों एक बार किसी दिन चैनल पे will plan that and will figure out कि कोई बड़ी फ़िल्म के आसपास करते हैं ये। इस इन तीन इस क्वार्टर में तो कोई बड़ी फ़िल्म है ही नहीं।
हाँ।
कोई प्रॉपर्टी नहीं है इस पूरे क्वार्टर में कुछ है ही नहीं।
नहीं नहीं। ये साल हाँ।
बीएमसीएम है but I don't consider that a film तो <laughs> वो देखते हैं क्या होता है उसका। ठीक है Badal thank you brother thank you for coming cut ले ले।
अ, ठीक है चलो thank you tata.
And we gotta do it something like this. This, this, this.